Hello guys, welcome again to my YouTube channel. My name is Manish Gupta and you're watching BSCG lectures. तो जैसा कि गाइस आप सभी को मालूम है BBYCT -131 आपका सब्जेक्ट कोड है, biodiversity, microbes, algae, fungi and archegoniates आपके बुक का नाम है। यान-, यानी हम यूनिट 10 पढ़ रहे थे। यूनिट 10 में हम क्या है फंगाई पढ़ रहे थे, फंगाई में हम True fungi पढ़ रहे थे, ठीक है। उससे पहले हमने क्या है फंगाई के इंट्रोडक्शन के बारे में पढ़ा, जो कि हमारा यूनिट 9 था, और यूनिट 9 हमने लगभग खत्म कर दिया। देन ये क्या है गाइस पार्ट 2 है। पार्ट 1 मैंने अभी करा दिया था। पार्ट 1 में जस्ट हमने क्या है डिफरेंट डिफरेंट डिविजन्स के बारे में पढ़ा था, जैसे कि काइट आपका था काइट्रिडियोमाइकोटा था, या फिर आपका जाइगोमाइकोटा था, या फिर आपका बेसिडियोमाइकोटा, या फिर जो भी आपके 4 डिवीजन थे हमने क्या है उनको पढ़ने की कोशिश की, समझने की कोशिश की, ठीक है, और आपको समझा पाएँ। देन क्योंकि एग्जाम का टाइम चल रहा है तो मैं सोच रहा हूँ कि आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो ला सकूँ और एक बुक तो कम से कम कंप्लीट हो जाए, तो इसलिए हमारा ये दूसरा पार्ट आपका आ चुका है। देन उसके बाद आप देख सकते हैं for more updates you can subscribe our Telegram channel at the rate bio lecturer, link in description, ठीक है। तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, लिंक हम डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा देंगे आपको। देन उसके बाद देखिए क्या है आज का जो हमारा टॉपिक रहने वाला है वो है इकोलॉजी एंड सिग्निफिकेंस के बारे में हम जानेंगे। यानी जो भी हमने अभी फंगाई या फिर True fungi के बारे में पढ़ा उसका क्या इकोलॉजी से क्या उसकी वैल्यू है उसके बारे में हम जानने की थोड़ी कोशिश करेंगे। तो इंट्रो ये टॉपिक स्टार्ट करने से पहले आप जाइए चैनल को फटाफट सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन बटन को प्रेस कर दिए ताकि हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन जो है आप सभी को मिल सके, और वीडियो को लाइक भी कर दिया करिए, ठीक है, अगर अच्छा लगे तो लास्ट में आप लाइक कर दीजिएगा। देन उसके बाद देखिए क्या है, True fungi की बात कर रहे थे हम, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं true fungi constitute a very large organism that almost every ecological niche. यानी जो भी आपके True fungi होते हैं ना, उसमें आपको लार्ज नंबर ऑफ क्या है ग्रू-, ग्रुप्स मिलेंगे, लार्ज ग्रुप मिलेगा फंगाई का, इन ऑर्गेनिज्म का, है, जो कि आपको क्या है ऑलमोस्ट एवरी इकोलॉजिकल नीच में, यानी एक, अ, नीच को कहेंगे, क्या कहेंगे हम, जस्ट, अ, ग्रुप कह सकते हैं या फिर हम कह सकते हैं, अ, जो भी है इकोलॉजिकल नीच, ठीक है। Then these, uh, fungi are extremely valuable as decomposer and producer as a large number of secondary metabolites. यानी जो फंगाई है वो एक्सट्रीमली वैल्यूएबल है, क्यों? क्योंकि जो आपके जो मुख्य रूप से जो आपके डिकम्पोजर होते हैं, जो आप क्या करते हैं, जो डेड एंड डिकेइंग सब्सटेंस को क्या करते हैं डिकम्पोज करने का काम करते हैं, वो जस्ट आपका क्या है फंगाई द्वारा ही किया जाता है। और एज अ आप प्रोड्यूसर देखें तो वो large number of secondary metabolites, यानी जो आपके सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स होते हैं, जैसे कि आपका एंटीबायोटिक हो गया, या फिर एंटीबायोटिक हो गया, या फिर आपका स्टेरॉइड हो गया, और भी बहुत सारे ऐसे ऐसे सब्सटेंस, ऐसे ऐसे, आ, क्या कहते हैं मॉलिक्यूल केमिकल, आ, है जो कि क्या है फंगाई के हेल्प से हम, आ, प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। तो इन्हें सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स कहते हैं। देन उसके बाद क्या है, they are also a source of डेलिके-, आ, डेलिकेसियस, आ, क्या कहते हैं As well as the cause of number of disease in plant. ठीक है, एक तरीके से बहुत सारी जो हमारे व्यंजन बनते हैं ना, खाना खाने में हम जो यूज़ करते हैं, उसमें आपका फंगाई का यूज़ किया जाता है। जैसे एज अ फूड हम क्या है, वाइन्स हो गया, ब्रेड हो गया, इन सब चीज़ों में यूज़ करते रहते हैं, तो वो हो गया आपका। एंड देन क्या है, नंबर ऑफ प्लांट डिजीज जो हैं वो भी आपके क्या है, फंगाई के कारण ही होते हैं, फंगाई के कारण ही होते हैं, जिसमें आपका पिक्यूना जो है आपका मोस्ट, क्या कहते हैं, एक कॉमन एग्जाम्पल है। एंड एनिमल में भी होते हैं और ह्यूमंस में भी होते हैं बहुत सारे डिजीज। स्कैल्प पे होने वाले रिंग डिजीज हो गया, रिंग वॉर्म हो गया, है ना, या फिर डर्मेट, क्या कहते हैं, चर्म रोग हो गया। ये सारी चीज़ें क्या हैं आपको, ये इससे होने, क्या कहते हैं, फंगई से हो, होने वाले डिजीज है। ठीक है, फंगल इन्फेक्शन जिसे कहते हैं हम। नॉर्मली हम हमारे क्या है, नॉर्मल आप किसी व्यक्ति से मिलिए तो उसको क्या कहते हैं, नॉर्मल क्या है, फंगल डिजीज होता ही होता है। नहीं भी तो कम से कम आपका जो ये क्या कहते हैं, जो आपका डैंड्रफ भी होता है ना गाइस, डैंड्रफ, डैंड्रफ वो भी आपका फंगल डिजीज ही होता है। फंगल डिजीज इसके स्कैल्प्स में हमारे क्या हो जाते हैं, डैंड्रफ हो जाता है ना, हमारे स्किन को क्या करता है, जस्ट, वो किल करता है, हमारा जो ऊपर वाला जो लेयर होता है ना, स्कैल्प को किल करके एंड देन उसमें से क्या है, न्यूट्रिशन सक करता है। तो कुछ इस प्रकार से उनका वर्क होता है। देन देखिए क्या है, सब सेक्शन में हम क्या है, इसमें इकोलॉजी और इंपॉर्टेंस के बारे में पढ़ेंगे कि भाई ह्यूमन बींग्स के लिए किस तरीके से इंपॉर्टेंस है। देखिए क्या है, कोई चीज़ हमारे लिए ब-, ब-, अभिशाप है तो देन वो वरदान का भी काम करती है। ठीक है, तो वरदान किस तरीके से और अभिशाप किस लिए, किस तरीके से, हम इसके बारे में भी जानेंगे। तो ये जो इकोलॉजी, इकोलॉजी में क्या है, अ, हमने क्या है, फोर डिविजन्स होते हैं true fungi के, है ना, हमने इसके बारे में पढ़ रखा है। तो इसमें आपका जो हो गया कैट्रिडियोमाइकोटा, कैट्रिडोमाइकोटा जो है इसके बारे में हम जानते हैं कि बहुत सारे जो काइट्रिड्स होते हैं वो कैसे होते हैं, एंडोबायोटिक होते हैं। एंडोबायोटिक यानी लाई ऑन, टिश्यू, ठीक है, टिश्यू के अंदर रहते हैं। ये क्या होता है, टिश्यू के अंदर या फिर, अ, टिश्यू के अंदर ही सर्वाइव करते हैं, बॉडी के इंटरनल पार्ट के अंदर, अ, प्रेजेंट होते हैं। वाइल अदर, अ, आर कैसे होते हैं, सैप्रोप्स होते हैं। सैप्रोप जस्ट कुछ नहीं होते, सैप्रोफाइटिक जो होते हैं ना, सैप्रोफाइटिक होते हैं, उसी को सैप्रो, सैप्रोप्स कहते हैं, या फिर Saprotrophs भी कह सकते हैं, सैप्रोफाइट्स। ठीक है, ये डेड एंड डिकेइंग सब्सटेंस पे जो रिलाई करते हैं, जीवित रहते हैं, उसे हम कहते हैं सैप्रोप्स कहते हैं। ठीक है, they occur in both fresh water and marine water as well as soil. ये भी हम जानते हैं कि फ्रेश वाटर हो गया, मरीन वाटर हो गया और सॉइल में भी ये उपलब्ध होते हैं। कुछ ऐसे एनारोब्स स्पीसीज होते हैं जो कि आपके क्या है, गट्स ऑफ हार्बीवोरस, हार्बीवोरस यानी जो रूमेन एनिमल होते हैं, जो कि अभी हमने कुछ देर पहले फर्स्ट पार्ट में पढ़ा भी था। रूमेन एनिमल में आपको क्या है, ये, अ, बेसिकली ये आपके, अ, क्या कहते हैं, रूमेन एनिमल के गट्स में मिल जाएंगे, जो कि हार्बीवोरस सेलुलोज, सेल्यूलोज का पाचन करते हैं। देन देखिए क्या है, बी है, अ, being very small in size this can be detected on the microscopic examination of cell tissue of the plant animal and dead decaying matter, organic matter. तो देखिए क्या होता है कि सब बहुत छोटा होने के कारण उनके साइज के हिसाब से उसको डिटेक्ट जो किया जाता है वो माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन के ही थ्रू से डिटेक्ट किया जा सकता है। हो सकता है कि वो सेल में या किसी टिश्यू में हो प्रेजेंट प्लांट्स के या फिर एनिमल्स के, है ना, या फिर डेड ऑर्गेनिक मैटर के, ठीक है। तो इसलिए वो क्या होता है, छोटा साइज होने के कारण हम डिटेक्ट क्या है माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन के ही थ्रू हम कर पाते हैं। बहुत से जो कैट्राइड होते हैं, पैरासाइट्स होते हैं, उसमें कैसा होता है, वास्कुलर प्लांट्स होते हैं में या फिर मॉसेज हो गया या फिर प्लैंकटॉन्स में प्रेजेंट होते हैं। क्या है, काइट्राइड जो है एज अ पैरासाइट क्या है, वास्कुलर प्लांट्स में और मॉसेज में या फिर प्लैंकटॉन्स में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। ये जो हम ये, ये सब चीज़ों के बारे में हम आर्केगोनेट्स में जब पढ़ेंगे तब हम जानेंगे इसके बारे में। देखिए, they also parasites nematodes, tardigrades, rotifers and आपका mosquito, midges, beetles and many of others. ये सारे जो आपके क्या हैं, जो आपके कुछ आर्थ्रोपॉड्स एंड नेमाटोड्स जो हैं, इसमें आपको क्या है, ये एज अ पैरासाइट, अ, प्रेजेंट होते हैं। देन उसके बाद क्या है, uh, they also parasite, uh, parasitize, uh, worm fungi. Worm fungi क्या होता है, तो वैम फंगाई जस्ट इसको कहते हैं वेसिकुलर, वेसिकुलर आर्टिबिल नहीं, आर्बिकुलर, आर्बिकुलर, अ, माइक्रो, माइकोरेजियल, माइकोरेजल, ठीक है। जस्ट ये क्या होता है, ये वैम, अ, फंगई होता है, जस्ट सिम्बायोंट होता है। क्या होता है गाइस, सिम्बायोंट होता है। जस्ट ये दूसरे एल-, क्या कहते हैं, फंग-, फंगई के साथ, अ, एक साथ वो क्या करता है, symbiotic relationship, mutual relationship share करता है, ठीक है। उसके बाद हम बात करें एस्कोमाइकोटा की बात करें एंड बेस-, बेसिडियोमाइकोटा मेंबर्स की बात करें, अ, तो इसके साथ भी वो क्या है, इसको पैरासाइटाइज कर देता है, ठीक है। एस्कोमाइकोटा या फिर बेसिडियोमाइकोटा के मेंबर को भी क्या कर देता है, पैरासाइटाइज कर देता है, उनको पैरासाइट बना लेता है। कौन, फंगाई, ये कैट काइट्रेट्स, कौन सा, काइट्रेडियोमाइकोटा का जो स्पीसीज है वो इनको भी बना लेता है अपना एक तरीके से, अ, क्या कहते हैं, पैरासाइट बना देता है। देन उसके बाद बात करें जूफेगस इंसीडियंस की बात करें, ये क्या है, कहाँ अकोर होता है, तो activated sludge in sewage treatment plant, ठीक है। सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में ये जो जूफेगस इंसीडियंस है ये वहाँ जाके अकोर होते हैं, है ना, अ, ये सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में इसका यूज किया जाता है स्लज, स्लज इन। एंड देन बात करें जाइगोमाइकोटा की, तो देखिए जाइगोमाइकोटा का यूज कहाँ होता है, कैसे होता है और क्या-क्या ये परेशानी हमारे लिए, अ, खड़ा करता है। तो देखिए क्या है, organism belong to the division Zygomycota. Zygomycota से जो बिलोंग करने वाले जो भी आपके ऑर्गेनिज्म है या ग्रुप है, as a group can be isolated from a variety of substrate substrate such as soil, dung, food, flower, stored grains and fleshy plant organs, um, mushroom and vertebrates and invertebrates में आपको मिल जाएंगे। यानी ये सारे जो है ना जाइगोमाइकोटा ये बहुत सारे ग्रुप्स को इन्फेक्ट करता है एक तरीके से वैरायटी ऑफ सबस्ट्रेट में, जैसे कि सॉइल हो गया, डंग जस्ट गोबर हो गया आपका, गोबर में तो नॉर्मली आपको दिख जाएंगे ये। देन उसके बाद फ्रूट हो गया, फ्लावर्स हो गया, स्टोर्ड ग्रेन आपका जो रखा रहता है, फ्लैसी एंड मशरूम एंड क्या कहते हैं वर्टिब्रेट्स एंड इनवर्टिब्रेट्स को क्या करते हैं, इन्फेक्ट करते हैं। न्यूट्रिशनली बताएं तो they are primitively, primarily, sorry primarily क्या है, सैप्रोप्स होते हैं। सैप्रोप्स जस्ट डेड डिकेइंग, मैंने अभी बताया था डेड एंड डिकेइंग सब्सटेंस पे क्या करते हो, रिलाई करते हो, डेड एंड डिकेइंग मैटर पे, ठीक है, डेड मैटर पे। देन उसके बाद क्या है, they can facultative weak parasite. क्या होते हैं, फैकल्टिव की बात करें तो ये क्या है, वीक पैरासाइट होते हैं। And members of order Zygophagus, sorry जाय क्या है, जूपो, जूपोपेलगस, जूपोगलस जो है आपका ऑब्लिगेट पैरासाइट होता है, ऑब्लिगेट। एंड देन क्या है, members of order Endogonales and Glomerales and are mycorrhizal. ये सारे कैसे होते हैं, ये जो ऑर्डर हैं इसके जूगा क्या है, जूगो जाइगोमाइकोटा के ये जो ऑर्डर है कौन कौन से, एंडोगोनल्स एंड ग्लोमेरुलस जो है ये कैसा होते हैं, माइक्रोरेजल होते हैं, ठीक है। माइक्रोरेजल क्या होते हैं, तो माइक्रोरेजल जस्ट वो प्लांट्स के जो रूट्स होते हैं ना, रूट्स के साथ क्या है, सिम्बायोटिक एसोसिएशन में साथ रहते हैं। क्या होते हैं, सिम्बायोटिक प्लांट्स के रूट में वो जो ऑर्गेनिज्म होते हैं, क्या कहते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म के साथ वो सिम्बायोटिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म या फिर क्या कहते हैं रूट के साथ सिम्बायोटिक एसोसिएशन बनाकर रखते हैं, एसोसिएशन बनाकर रखते हैं, ठीक है। समझ में आ रही है आपको माइक्रोरेजिया। अभी हम और भी पढ़ेंगे इसके बारे में, डिटेल में पढ़ेंगे। फिर उसके बाद आता है एस्को, एस्कोमाइकोटा है। ये एस्कोमाइकोटा क्या है, तो मेंबर ऑफ डिवीजन एस्कोमाइकोटा, यानी एस्कोमाइकोटा डिवीजन के जो मेंबर्स हैं वो ब्रॉड रेंज में, ब्रॉड रेंज ऑफ हैबिटेट में क्या है रहते हैं। कैसे, तो they live in a dung, क्या है गोबर में रहते हैं, बार्क यानी लकड़ी का जो छाल होता है उसमें प्रेजेंट होते हैं। देन उसके बाद वुड में, लीव्स में और फ्रेश वाटर में भी ये आ, मिलते हैं और रेयरली आपको मरीन हैबिटेट में भी मिल ही जाते हैं। आ, तो कुल मिला के इसका जो डिस्ट्रीब्यूशन है इसको हर जगह मिलेगा। देन उसके बाद क्या है, they also mutualistic relationship, mutualistic relationship इनके में भी होता है कि इसके साथ तो ब्लू ग्रीन और ग्रीन एल्गी के साथ एज अ लाइकन जो फॉर्मेशन करते हैं वैसा इसमें आपका क्या है, आपको आ, क्या कहते हैं म्यूचुअलिस्टिक रिलेशनशिप देखने को मिलेगा। लाइकन याद है ना, लाइकन, तो लाइकन का जो फॉर्मूला है, वो सॉरी फॉर्मेशन जो है वो एस्कोमाइकोटा में, में ही होता है। They occur as a endophytic, sorry endophytic mycorrhiza, इसको हम एंडोफाइटिक माइक्रोरिजा भी कहते हैं। जस्ट वो क्या है, जस्ट uh, जैसे कि आपका ग्रीन एल्गी हो गया या फिर ब्लू ग्रीन एल्गी हो गया, उस पर एक तरीके से सिम्बायोटिक एसोसिएशन बना लेते हैं, सिम्बायोटिक क्या कहते हैं रिलेशनशिप बना लेते हैं। देन उसके बाद वो रहते हैं। देन उसके बाद काइटोनियम एंड टर, ये क्या है, Trichoderma break down cellulosic fabric. क्या है, ट्रिकोडर्मा जो है वो ब्रेक कर देता है, ब्रेक डाउन कर देता है सेलुलोजिक फैब्रिक में।
देन उसके बाद देखिए क्या है, स्पीसीज ऑफ फ्यूसेरियम, जो स्पीसीज जो है फ्यूसेरियम से बिलोंग करते हैं वो भी आपका क्या है एस्कोमाइकोटा में आता है। देन उसके बाद मेटा ये क्या है Metarhizium exhibit potential insecticidal insecticidal properties, ठीक है, तो इंसेक्टिडल प्रॉपर्टीज शो करता है कौन है ये मैटर, मैटरहिजियम, ठीक है। देन देखिए क्या है, इसके बाद आता है बेसिडियोमाइकोटा। बेसिडियोमाइकोटा की बात करें, इसमें जो ऑर्गेनिज्म बिलोंग करते हैं इस डिवीजन को बेसिडियोमाइकोटा से, वो आपको कहाँ मिल जाएंगे, तो ये इस तरीके से अगर मैं बनाऊं अर्थ, अब गोला मैं बहुत बेकार बनाता हूँ, तो यहाँ पे आपको आर्कटिक रीजन मिलेगा, यहाँ पे आर्कटिक महासागर हो ना, तो ये आर्कटिक रीजन हो गया, एंड ट्रॉपिकल वाला रीजन ये वाला आपका क्या हो गया, ट्रॉपिकल रीजन हो गया। ये आपको क्या है यहाँ पे ट्रॉपिकल रीजन में आपको इस जगह पे आपको मोस्टली आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। Primarily they inhabit wooded areas, या तो ये वुडेड एरियाज में हो गया, या फिर स्वैम्प्स हो गया, लॉन हो गया, या फिर पास्चर्स हो गया, ये कुछ एरियाज हैं जहाँ पे ये प्राइमरली रहते हैं, है ना। ये अकोर कैसे होते हैं, तो सॉइल हो गया, as well as dead leaves पे हो गया, या फिर वुड पे हो गया, या फिर डंग पे हो गया, या फिर सैप्रोफ्स यानी डेड एंड डिकेइंग एलिमेंट्स या मैटर पे वो रिलाई करते हैं। देन उसके बाद हम बात करें ट्रू फंगई, जो कि एक प्ले करता है इंपॉर्टेंट रोल, है ना, इकोलॉजिकली एज डिकम्पोजर। इकोलॉजिकली अगर हम बात करें तो वो डिकम्पोजर की भूमिका निभाता है फॉरेस्ट में, फॉरेस्ट के इकोसिस्टम में, क्योंकि भाई फॉरेस्ट के इकोसिस्टम में आ, क्या है, खुद पे खुद अगर चीज़ें अगर नहीं होगी, आ, क्या कहते हैं डिकम्पोज या रिसाइकल नहीं होगी, तो वहाँ पे कूड़े का या फिर कहें पत्ते का ढेर लग जाएगा ना। तो ये सारे डिकम्पोजर जो हैं जस्ट यही काम करते हैं, इनका काम ही होता है जस्ट जो सड़े गले पदार्थ हैं, डेड एंड डिकेइंग मेटल को डिकम्पोज करो एंड देन उसको वापस से न्यूट्रि न्यूट्रिएंट्स के फॉर्म में दोबारा से वो प्लांट को हेल्प करो, है ना, प्रोवाइड करो। देन उसके बाद क्या है, they also constitute a substantial biomass. ये क्या है, कॉन्स्टिट्यूट करता है सबस्टेंशियल बायोमास किसमें, तो फॉरेस्ट का, ठीक है, मतलब कह सकते हैं इसको हम सबस्टेंशियल बायोमास। हाँ, तो ये देखिए होता क्या है आपका, आ, हाँ, तो ये ये बहुत बड़ा जो बायोमास होता है ना, ये क्या कहते हैं फॉरेस्ट का, वो पूरा का पूरा बायोमास कौन घेरता है, तो जस्ट ये फंगई जो हो गए, जस्ट ये मोस्ट आपको क्या है डिकम्पोजर मिल जाएंगे। They help recycle most essential nutrients, ठीक है, ये बहुत जो एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स न्यूट्रिएंट्स होते हैं उनको क्या करता है, उनको रिसाइकल करने का काम करता है जस्ट। एंड देन उसके बाद हम बात करें सिग्निफिकेंस की बात करें तो ये जितने भी हमने अभी क्या है डिविजन्स के बारे में हमने जाना, इनका सिग्निफिकेंस क्या है और कैसे कैसे हम इनका यूज़ करते हैं और किस किस सोर्सेज में हम इसका इस्तेमाल करते हैं। तो देखिए मतलब किन किन सोर्सेज को पाने के लिए हम इनका यूज़ करते हैं। देखिए क्या है सिग्निफिकेंस की बात करें तो ऑर्गेनिज्म जो है रिप्रेजेंट करता है ट्रू फंगई को, इसमें very significant to mankind as food, ठीक है, हमारे लिए क्यों जरूरी है, तो हमारे मानवता के लिए या फिर मानव जाति के लिए ये फूड के रूप में है ना, फूड प्रोवाइडर है, फूड स्पॉइलर यानी फूड को क्या स्पॉइल करने या सड़ाने के रूप में, या क्या है फर्मेंटर्स के फॉर्म में, फर्मेंटेशन करने के लिए ना, फर्मेंटेशन, तो इसको क्या कहते हैं, फर्मेंटर्स कहते हैं। फर्मेंटर्स तो बहुत ज़रूरी है ना, अल्कोहल और वाइन बनाने के लिए। देन उसके बाद क्या है, सोर्स ऑफ एंजाइम, एंजाइम्स को प्रोड्यूस करने के लिए भी क्या है, हम यूज़ करते हैं किसका, हम फंगाई का यूज़ करते हैं। एंटीबायोटिक्स बनाने के लिए, है ना, हमारा जो जितना भी फार्मास्यूटिकल डिपार्टमेंट है, ये डिपार्टमेंट कह रहा फार, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज है, वो सारे बेस्ड, बेस्ड होते हैं किस पे, आपके बायोटिक एंटीबायोटिक्स बनाने के लिए वो एक तरीके से डिपेंडेंट होते हैं फंगाई पे, ठीक है, फंगाई पे डिपेंडेंट होते हैं। देन उसके बाद हम बात करें कुछ ड्रग्स ऐसे होते हैं जैसे कि हेलो, आ, ये क्या लिखा है, हेल्यूसिनो, हेल्यूसिनोजेंस जो है, ये हेल्यूसिनोजेंस जो होते हैं ना, जस्ट ये जैसे ब्रेन के बीमारी के यूज़ के लिए या फिर ब्रेन के लिए यूज़ किया जाता है। जैसे कि मान लीजिए एक तरीके से ये, ये जो ड्रग प्रोवाइड करने पे ना इंसान को क्या होता है, ये एक तरीके का इफेक्ट देता है ब्रेन में, जो कि क्या है इम्पैक्ट डालता है, जिसमें कि उसे अपने आप मतलब उनका उसका दिमाग चलने लगता है, जस्ट सपने आने लगते हैं ना, तो कुछ इस तरीके का ये वो क्या कहते हैं हेल्यूसिनोजेंस ये ड्रग होता है। देन उसके बाद हम बात करें कुछ पैथोजेंस होते हैं जो कि प्लांट्स के ऊपर, एनिमल्स के ऊपर या फिर ह्यूमन के बींग्स के ऊपर एक तरीके से आ, क्या कहते हैं बीमारी का कारक बनते हैं, है ना, पैथोजेंस, है ना। देन देखिए क्या है, they play an important role symbiotic role of mycorrhiza and lichen. Mycorrhiza और लाइकन के रूप में ये एक तरीके से सिम्बायोटिक रोल भी निभाते हैं। माइक्रोरेजिया बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे एनवायरनमेंट के लिए, हमारे क्या कहते हैं इकोलॉजी के लिए, है ना, तो एंड लाइकन भी हमारे लिए बहुत जरूरी है, है ना। तो ये सभी चीज़ें क्या है सिम्बायोटिक रोल में अदा करती है एक तरीके से। देन उसके बाद देखिए क्या है, fungi as a source of food. Fungi को हम सोर्स ऑफ फूड कैसे यूज करते हैं, तो देखिए 2000 स्पीसीज जो हैं, 2000 स्पीसीज आपको मिल जाएंगे फंगाई के, जिनका हम क्या है सुटेबली, हम क्या है फंगाई सुटेबल, सुटेबल है किसके, सुटेबल है आ, क्या कहते हैं ह्यूमन के कंजप्शन के लिए। क्या है ह्यूमन कंजप्शन के लिए सुटेबल है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि कोई जहरीला है और हम उसका कंजप्शन कर रहे हैं, नहीं, हम क्या है हम उन्हीं का यूज़ करते हैं जो कि हमारे लिए स्वास्थ्यवर्धक, हेल्दियर हो, है ना, हम क्या उससे खा के स्वस्थ हो जाएं, तो वैसी चीज़ों का यूज़ करते हैं। देखो क्या है, वर्ल्ड रिपोर्ट करता है ऑल ओवर द वर्ल्ड कि 2000 स्पीसीज जो है फंगाई जो है वो सुटेबल है ह्यूमन कंजप्शन के लिए। देन देखिए क्या है, आ, ये जो इंक्लूड करता है जैसे कि एग्रिकस और एग्रिकस कैमेपेस्ट्रिस जो है, जस्ट आपका जो फील्ड मशरूम, जो नॉर्मल मशरूम आपको मार्केट में मिलता है ना, वो आपका यही होता है, ठीक है, है ना। वो क्या होता है एग्रिकस कैम्पेस्ट्रिस। एंड उसके बाद है आ, ये क्या है ए बिस्पोरस, ये भी आपका एग्रिकस बिस्पोरस है, ये व्हाइट बटन मशरूम कहते हैं ना, बटन की शेप में लगता है, देखने को लगता है। देन उसके बाद क्या है ये फिर एग्रिकस एवरेनेस है, फिर एक है एग्रिकस मैक्रो स्पोरस हो गया, फिर एक है एग्रिकस क्या है ये साइले, क्या लिखा है साइलवेटिकस हो गया, एंड एग्रिकस रोडे रोडमनी हो गया। ये कुछ ऐसे टाइप्स है मशरूम के जो कि हम क्या है normally day to day life में हम यूज़ करते हैं। आप में से कुछ है कि कॉमन मशरूम खाते होंगे, देन क्या है बहुत सारे अलग अलग वर्ल्ड के पार्ट में अलग अलग टाइप्स के मशरूम मिलते हैं। यहाँ पे लिखा है अदर मशरूम जो है जो कि रिगार्डेड टू डेली Delicacies of for the table, है ना। हमारे जो टेबल होता है ना, खाने का टेबल, उसमें कई सारे जो व्यंजक होते हैं उसमें वो यूज़ किया जाता है। जस्ट आपका जैसे कि और भी हैं आपके प्लूटोरस हो गया, ये सॉरी प्लूरोटस हो गया, एंड, अ, क्या है ये लेंटी, लेंट्यूला हो गया, एंड मो-, मोर्चेला हो गया, एंड क्लेवेरिया हो गया, या फिर, अ, a number of species belonging to Penicillium help in ripen cheese. कुछ बहुत सारे स्पीसीज होते हैं जो कि पेनिसिलियम को बिलोंग करते हैं। पेनिसिलियम से तो आपका दिमाग में एक ही चीज़ आता होगा, बताओ क्या आता है? हाँ हाँ सही कह रहे हो आप, आपके दिमाग में एंटीबायोटिक्स आता है, ठीक है, एंटीबायोटिक्स आता है। तो जस्ट एंटीबायोटिक्स में हम यूज़ नहीं करते हैं इसका, हम और भी डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर में करते हैं, जैसे कि हमारा मिल्क इंडस्ट्रीज हो गया, है ना, हमारा डेयरी इंडस्ट्री में हम क्या है, हम अपने चीज़ को बनाने में, राइपन करने के लिए चीज़, फॉर एग्जाम्पल जैसे कि आपका पी पेनिसिलियम रॉक्यूफोर्टी जो है आपका, ये रॉक्यू फोर्ट चीज़ बनाने के लिए किया जाता है, एंड पेनिसिलियम कैमेनबर्टी जो है आपका कैमेनबर्ट चीज़ बनाने के लिए किया जाता है। अदर स्पीसीज ऑफ जीनस जो पेनिसिलियम का है वो क्या है, राइप का, help ripe and Danish blue क्या कहते हैं चीज़ बनाने के लिए किया जाता है। इटालियन चीज़ भी बनाने के लिए आपका क्या है पेनिसिलियम का यूज़ किया जाता है। गोरनजोला चीज़ बनाने के लिए भी आ, क्या कहते हैं पेनिसिलियम का यूज़ करा जाता है। तो आज से पहले आप सभी को ये मालूम भी नहीं होगा कि भाई चीज़ में क्या है, हमारे फंगई मिला जाता है। देखिए जी हाँ, चीज़ में भी आपका फंगई डाला जाता है और उसको एक तरीके से फर्मेंटेट करने के लिए, एक तरीके से उसको एक आ, क्या कहते हैं, एक डिलीशियस टेस्ट देने के लिए, डिलीशियस टेस्ट देने के लिए ये सारी चीज़ें की जाती हैं, ठीक है, तभी वो बन पाता है एक एक्चुअल में बढ़िया चीज़ राइप करने के लिए, है ना। देन उसके बाद देखिए क्या है, Fungi as a food spoiler. Fungi को हम फूड स्पॉइलर की तरह कैसे यूज़ करते हैं या फिर यूज़ क्या करते हैं, मतलब हमारे फूड को स्पॉइल कैसे करता है, हम उसके बारे में जानेंगे। तो important cause of spoilage of food items, इस, इसे हमें, इस लिस्ट को हमें देखना होगा एक बार। तो देखिए क्या है, इसमें कुछ एग्जाम्पल्स दिए हैं फंगई के जो कि एसोसिएट करते हैं स्पॉइलेज ऑफ फूड आइटम्स में। हम बात करें नेम ऑफ FUNGUS, तो एस्परगिलस फ्लेवस जो है आपका, या फिर पैरे, ये क्या है पैरासिस्टिकस है जो कि आपका फ्रूट हो गया, वेजिटेबल हो गया, फिर स्टोर्ड ग्रेन या पीनट्स हो गए, इनको स्पॉइल करने के लिए ये सारे जो FUNGUS है इनका यूज़ किया जाता है। यूज़ क्या किया जाता है, ये आपने ऑटोमेटिकली इस पर लग जाते हैं और स्पॉइल कर देते हैं फूड को। देन उसके बाद क्लेविसेस परप्यूरिया जो आपका है, ये केस में हो गया, वाइट हो गया, सॉरी वीट हो गया, बार्ली हो गया, राई हो गया, ओट हो गया, ग्रेन्स हो गया, जितने भी आपके सीरियल्स होते हैं ना, सीरियल्स है ना, अनाज हो गए, उनमें आपको क्या है, ये नॉर्मली आपको क्या है, ये एक तरीके से स्पॉइल करने में हेल्प करते हैं। देन उसके बाद राइजोपस स्टोलो, स्टोलोनिफर जो है वो आपको किसमें मिलेगा, डैम्प ब्रेड में। जैसे कि अगर कोई ब्रेड है, ये तो नॉर्मली आप सभी जानते हैं, छठी क्लास के भी एक्सपेरिमेंट में था, आपके उस दिन क्या है ब्रेड को गीला करके छोड़ दीजिए, देन उस पर आपका क्या है राइजोपस स्टोलोनिफर आपका क्या आ जाएगा, इस पे इसके स्पोर्स क्या हो जाएंगे, जर्मिनेट कर देंगे, एंड देन इस पे ग्रीन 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 आपको देखने को मिलेगा। स्ट्रॉबेरी पे भी और स्वीट पोटैटो पे भी ये हो जाते हैं। एक और है राइजोपस स्टोलोनिफर ये भी आपका वही सेम चीज़ है। ये क्या करते हैं, सॉफ्टनिंग ऑफ कैंड फ्रूट्स, यानी जो क्या है इस तरीके के एल्युमिनियम कैंड्स में आपके फ्रूट्स आते हैं, है ना। ये मोस्टली आपके इंडिया में बहुत कम यूज़ किए जाते हैं, लेकिन विदेशों में जो भी आपका, जैसे कि इसमें मान लीजिए कि चेरी है, ये, ये चेरी का डिब्बा है, है ना, तो चेरी के डिब्बे में ये क्या है, ये आ जाता है एंड देन वो क्या कर देता है, सॉफ्टनिंग कर देता है, यानी फ्रूट जो इसके अंदर होता है उसे सॉफ्ट कर देता है। देन उसके बाद क्या है, बेसोक्लाइमस फुलवा हो गया। ये फुलवा जो है क्या करता है, ये कैंड फ्रूट में हो गया या फिर फ्रूट जूस में आ जाता है, तो देन ये क्या है, जस्ट उसे स्पॉइल कर देता है। देन उसके बाद म्यूकर रेसिमुकस जो है ये स्टोर्ड फूड फ्रूट्स में आपके हो जाते हैं, ठीक है। बहुत सारे आपने फ्रूट्स में देखे भी होंगे, सड़ना गलना नॉर्मली ये डिकम्पोज करने का काम FUNGUS का ही कर, होता है ना। एंड उसके बाद हम बात करें गिल बर्टेला की बात करें, पेरिसेकेरिया, ये स्टोर्ड पीचेस एंड टमाटोज में आपके क्या है हो जाते हैं। उसके बाद आ जाता है अल्टरनेया सेप हो गया, जैसे कि टमाटोज इन फील्ड, फील्ड में जो टमाटोज होते हैं उनमें भी आपके क्या है, ये नॉर्मली आपके आ, क्या कर देते हैं, टमाटोज को स्पॉइल कर देते हैं। देन उसके बाद फंगी एज अ क्या है ये, फर्मेंटर्स। फर्मेंटर्स अभी मैंने बताया, फर्मेंटर्स क्या होते हैं, जो कि फर्मेंटेशन करते हैं, फर्मेंटर्स, फर्मेंटर्स जो कि एनारोब्स होते हैं एक तरीके से, एनएरोब्स होते हैं, ठीक है। तो फर्मेंटर्स जो हैं आपके वो फंगई में हेल्प करते हैं फर्मेंटेशन के लिए, है ना। हाई क्वालिटी प्रोडक्ट जैसे कि इंक्लूडिंग बेवरेज हो गया, पीने वाला पेय पदार्थ हो गया ना, बेवरेज जिसे कहते हैं हम केंड वाला, या फिर जो भी आपका जो भी आता है, हाँ, बॉटल हो गया, ये सारे आपके क्या इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है। ये सारे आपके इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट, इसमें फर्मेंटेशन जो किया जाता है वो फंगई के ही द्वारा किया जाता है। देन उसके बाद हम आ जाते हैं यहाँ पे food beverage and produce from fungi, जो कि फंगई द्वारा प्रोड्यूस किया जाता है, वो फूड हो गया या फिर बेवरेज हो गया, पेय पदार्थ हो गए, ये सारे इस लिस्ट में दिए हुए हैं। तो अभी हम उनके बारे में भी एक बार देख लेते हैं। देखिए क्या है, सैक्रोमाइसिस सेरेविसिया, जो कि आपका नॉर्मली हम इसे ईस्ट भी कहते हैं ना, ईस्ट कहते हैं। तो ईस्ट क्या है, ये बेकर्स के लिए आ, क्या है, यूज़ किया जाता है, बेकर्स ईस्ट कहते हैं इसे, और वाइन भी प्रोडक्शन करने के लिए किया जाता है। जैसे भी आपका ब्रेड हो गया, भटूरा हो गया, या फिर जो भी आपका बनता है, कुलचा हो गया, इसमें क्या है ईस्ट डाला जाता है, तभी इनमें क्या है कि आपको ये फूला फूला दिखता है ना। एंड देन वाइन में भी आपका क्या है, वाइन को भी बनाने के लिए ईस्ट डाला जाता है। देन उसके बाद देखिए क्या है, सैक्रोमाइसिस कैरिस बेर्जेनिस जो है आपका लिगर बियर, लिगर बियर एक टाइप का बियर होता है जिसके लिए बनाने के लिए इस ये, ये जो स्पेशल जो टाइप का जो फंगई है ना स्पीसीज, ये इसी इसकी जरूरत होती है। देन उसके बाद एक और है सैक्रोमाइसिस रॉक्सी, ये क्या है, सोया सॉस बनाने के लिए किया जाता है। ये सोया सॉस ब्लैक वाला चाउमीन में डालते हैं ना, सोया सॉस वही वाला है ना, तो वो हो गया। एंड देन उसके बाद कैंडिडा मिलेरी जो हो गया आपका सोर फ्रेंच ब्रेड, यानी जो खट्टा जो फ्रेंच ब्रेड होता है, सोर मतलब खट्टा ही होता है ना, तो ये बनाने के लिए आपका सिंपली किया जाता है। देन उसके बाद क्या है, एस्पारगिलस जो ऑर्जिया, और जे ओरिजा, सॉरी ओरिजा, ये क्या है, सेक, जैसे कि राइस स्टार्च हाइड्रोलाइसिस, जैसे कि सेक होता है ना, राइस स्टार्च हाइड्रोलाइसिस, ये जस्ट मैंने शायद हाँ हाँ एक बार देखा था, ये जापान में एक स्पेसिफिक टाइप का ड्रिंक होता है, जापान की चाइना में, आ, मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ, तो उसमें बनाने के लिए साके कहते हैं या सेक कहते हैं, जो भी है, इसको हम तो वैसे प्रोनाउंसिएट सेक कहेंगे, लेकिन साके कहते हैं शायद में भी। तो ये जो साके जो बनाने के लिए इसमें भी आपका फंगई का यूज़ किया जाता है, ये राइस स्टार्च हाइड्रोलाइसिस करके वाटर का बनाया जाता है, ठीक है। देन उसके बाद राइजोपस एसपी जो है, ये आपका क्या है, टेम्फ, टेम्फ क्या है ये, ये थोड़ा सा मैं बोल रहा हूँ। देन उसके बाद देखिए क्या म्यूकर एसपी जो हो गया आपका, ये सूफू यानी सोयाबीन कर्ड, यानी सोयाबीन से कर्ड बनाने के लिए भी यूज किया जाता है। देन उसके बाद मोनेस, मोनेस्कस परप्यूरस, परप्यूरस ये क्या है, एंगकैक यानी रेड राइस करने के लिए, रेड राइस करने के लिए होगा कोई डिश होगा स्पेशल टाइप का, उसमें क्या है इसका यूज किया जाता है। एंड सैक्रोमाइसिस सेरावेसिया, ये फिर से एक बार आ गया, इथेनॉल, हाँ इथेनॉल प्रोडक्शन करने के लिए, वाइन में इथेनॉल होता है ना, इथेन, इथेनॉल, तो इथेनॉल स्पेसिफिक, जैसे कि मान लीजिए कि शुगर केन है, शुगर केन से हम जो हम क्या निकालते हैं, आ, क्या कहते हैं, शुगर निकालते हैं, उससे हम क्या है ग्लूकोज जो निकालते हैं उसको हम इथेनॉल में फॉर्मेशन करते हैं। आजकल तो हमारे पेट्रोल में भी क्या है, टेन परसेंट, टेन परसेंट नहीं, फाइव परसेंट की टेन परसेंट, हाँ टेन परसेंट आपका इथेनॉल ब्लेंडेड होता है ना। तो इसी तरीके से इसी का यूज करके हम क्या है सैक्रोमाइसिस सेरेवेसिया का ही यूज करके हम इथेनॉल का प्रोडक्शन करते हैं। देन उसके बाद आ, ये क्या है, क्लू येवरोमाइसिस, क्लू येवरोमाइसिस जो है ट्रैगलस, ट्रैगलिस ये भी इथेनॉल बनाने के लिए, लेकिन ये किससे करा जाता है, फ्रॉम लैक्टोज। लैक्टोज यानी लैक्टोज किसमें होते हैं, मिल्क में होते हैं ना, तो मिल्क से किस तरीके से हम क्या बना सकते हैं, इथेनॉल बना सकते हैं, तो उसमें हम कर सकते हैं। एस्पारगिलस नाइजर जो है ये आपका सिट्रिक एसिड बनाने के लिए किया जाता है, सिट्रिक एसिड है ना, सिट्रिक एसिड आपका विनेगर नहीं, विनेगर नहीं, सिट्रिक एसिड जैसा कि आपका संतरे में पाया जाता है ना, तो वही सिट्रिक एसिड बनाने के लिए क्या है एस्पारगिलस नाइजर का यूज किया जाता है। राइजोपस टोनो जो कि आपका इसको, इसको ये भी कहते हैं ना विटामिन सी है ना, विटामिन सी, तो विटामिन सी बनाने के लिए नहीं, विटामिन सी कहते हैं, अच्छा छोड़ो कोई बात नहीं, रहने दो, कंफ्यूज हूँ मैं थोड़ा सा। राइजोपस स्टॉन स्टोनलिफर जो है फ्यूर्मिक एसिड भी बनाने के लिए आ जाता है, एंड राइजोपस एसपी भी सिट्रिक एसिड बनाने के लिए यूज किया जाता है। तो कुछ आपके क्या हो गए, ये जस्ट आपके बेवरेज एंड फूड के लिए जो यूज में लाए जाते हैं फंगाई, उनका हमने जस्ट थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दिया। देन उसके बाद देखिए क्या fungi enzymes useful in industries. अब जो हमारे औद्योगिक क्षेत्र हैं या मैं बोलूँ इंडस्ट्रीज हैं, इंडस्ट्रीज में ये किस प्रकार से यूजफुल है, तो देखिए क्या है, many fungi are sources of enzymes that are helpful in food industries, यानी हमारे फूड इंडस्ट्री में किस तरीके से हेल्पफुल है हम ये जानने की कोशिश करते हैं। Some fungal sources this application and enzymes are listed, ठीक है। तो ये जो एंजाइम्स जो बनाए जाते हैं फंगई द्वारा, है ना, जैसे कि एमाइलेज है, एमाइलेज जो आपका होता है आपका सलाइवा में पाया जाता है ना, सलेवरी एमाइलेज, सलाई सलाई क्या लिख रहा हूँ मैं, सलाइवरी एमाइलेज है ना, हम, हम जो हमारे जो अंदर जो सलाइवा जो निकलता है उसके अंदर एमाइलेज ऑलरेडी हमारे पास एंजाइम होता है जो कि हमारे, अ, क्या करता है, सुक्रो ये स्टार्च को, अ, क्या करता है, सुक, अ, स्टार्च में बदलने की कोशिश करता है, किसे कहते हैं, हाँ, कार्बोहाइड्रेट को स्टार्च में चेंज करने का काम करता है, कार्बोहाइड्रेट को, कार्बोहाइड्रेट को स्टार्च में चेंज करने का काम करता है, ठीक है। मन कर रहा होगा ना आप लोगों को chemistry पढ़ने का, कोशिश मैं भी कर रहा हूँ कि chemistry क्लास स्टार्ट करूँ, करूँ, लेकिन इतना ज़्यादा प्रेशर है कि मैं कर ही नहीं पा रहा हूँ। खैर छोड़िए, हम इस पे ध्यान देते हैं। तो ये किसका सोर्सेज की बात करें तो फंगल एंजाइम्स, फंगल एंजाइम्स यानी, आ, आपके, अ, सॉरी, ये फंगल एंजाइम्स यानी फंगल द्वारा, अ, जो बनाए जाते हैं एंजाइम्स, तो यानी एस्पारगिलस हो गया, राइजोपस हो गया, इसके द्वारा हम एमाइलेज का फॉर्मेशन करते हैं। ये क्या करता है, एप्लीकेशन क्या है, तो कंजर्वे, अ, conversion of starch to fermentable components in banking, baking हो गया, ब्रूइंग हो गया, एंड क्या सिरप मैन्युफैक्चर करने के लिए भी हम करते हैं, क्लैरिफिकेशन ऑफ फ्रूट जूसेस बनाने के लिए, एंड, अ, क्या है, अ, स्क्रैप कैंडी रिकवरी, एंड क्या है वेजिटेबल कैनिंग करने के लिए, अ, सब्जियों को सड़ाने के लिए भी हम करते हैं, ठीक है। तो बहुत सारी ऐसी ऐसी चीज़ें एप्लीकेशंस है। इसके बाद एक और एंजाइम है कैटलेज है। कैटलेज किससे बनाया जाता है, तो यही एस्पेरगिलस से ही। ये क्या है, ये decomposition of S two O two है ना, क्या है ये एस टू ओ टू बताइए, in dairy and egg peroxide, क्या है हाइड्रोजन परम-, परमॉक्साइड है ना। अ, तो ये क्या है डेयरी और एग प्रोडक्ट में, अ, क्या है इसका यूज किया जाता है, ठीक है, डेयरी और एग प्रोडक्ट में एस टू ओ टू का। देन उसके बाद ये अल्फा ग्लूकोज, ग्लूकोजाइडेज है, जिसे मेल्टोज भी कहते हैं। क्या कहते हैं गाइस, मेल्टोज, मेल्टोज। तो देखिए क्या है, ये सैक्रोमाइसिस, अ, यूवेरम जो है ये क्या है, कन्वर्जन करता है मेल्टोज का ग्लूकोज में इन डेयरी प्रोडक्ट में, है ना। जो मेल्टोज होता है उनका किसके ग्लूकोज में कन्वर्ट करता है डेयरी प्रोडक्ट्स में। एंड उसके बाद देखिए ग्लूकोज ऑक्सीडेज जो एस्पारगिलस एंड पेनिसिलियम जो है वो क्या करता है, कन्वर्जन करता है ग्लूकोज का ग्लूकोनिक एसिड में, है ना। Removal of oxygen from juices, क्या है जूस में से ऑक्सीजन का रिमूव करने के लिए, सिंपल सी बात है, अगर ऑक्सीजन रह जाएगा जूसेस में तो वो क्या होगा, अब जस्ट वो रैंसिड, रैंसिड नहीं कहेंगे उसे, ऑक्सीडिफाई, ऑक्सीडाइज कर देगा ना, ऑक्सीडाइज कर देगा और वो खराब हो जाएगा ना। तो खराब होने से बचाने के लिए हम क्या करते हैं, जस्ट उसमें, अ, ग्लूकोज ऑक्सीडेज का डाल देते हैं ना, एंजाइम्स को डालते हैं, है ना। अब वो किससे बनाया जाता है, एस्पारगिलस या फिर पेनिसिलियम से बनाया जाता है। देन उसके बाद आ जाते हैं हम invertase. Invertase just a type of, uh, enzyme. And then the sources was, uh, sources is क्या है, तो सैक्रोमाइसिस सेरेविसिया एंड कैंडिडा यूटिलस। ये क्या करते हैं, uh, conversion of sucrose to glucose, यानी जो सुक्रोज होता है, चीनी होती है, मीठा होता है, उसको हम क्या कहें ग्लूकोज में कन्वर्ट करते हैं इसके माध्यम से, और फ्रुक्टोज में भी। ये हमारा जो है प्रोडक्शन ऑफ आर्टिफिशियल हनी, यानी जो आजकल जो हनी आता है ना, आर्टिफिशियल हनी है ना, आजकल कोई भी जल्दी आपको ओरिजिनल नहीं मिलेगा, ओरिजिनल के नाम पे ये आर्टिफिशियल हनी बेचते हैं, जो कि आपका जस्ट अ मिक्सचर ऑफ, अ, क्या कहते हैं ग्लूकोज और फ्रुक्टोज का मिक्सचर होता है ना, फ्रुक्टोज का।
तो ये आपका ये आर्टिफिशियल क्या है, हनी बनाने के लिए यूज किया जाता है। देन उसके बाद लाइपेज आता है, लाइपेज आपको मालूम होगा, है ना। लाइपेज हमारे क्या करता है, लिपिड और फैट को कन्वर्ट करता है ना। तो देखिए क्या है, फैट को कन्वर्ट करता है लिपिड और ग्लिसरॉल में, है ना। तो देखिए क्या है, एस्पायरगिलस हो गया, राइजोपस हो गया, पेनिसिलियम हो गया, कैंडिडा, इसमें चार फंगाई हैं जो कि आपके क्या हैं, आपके कन्वर्जन करते हैं फैट को ग्लिसरॉल और फैटी एसिड्स में, है ना। एंड उसके बाद क्या है, फ्लेवर प्रोडक्शन इन चीज, मतलब एक तरीके से चीज में स्वाद लाने के लिए, है ना, फ्लेवर लाने के लिए भी क्या है, यूज किया जाता है इसका। और एक और चीज है आपका, ये हमने कभी सुना भी नहीं होगा, देखा भी नहीं होगा शायद आपने, देखना यूट्यूब पे डाल के एक बार, रिमूव करने, एग से यॉक को रिमूव करने के लिए, व्हाइट वाला जो पार्ट होता है ना, उससे यॉक पीला वाला पार्ट को रिमूव करने के लिए भी यूज किया जाता है। देन उसके बाद हम आ जाते हैं fungi as a plant pathogens, यानी फंगई में किस तरीके से प्लांट पैथोजेंस क्या है, प्लांट पैथोजेंस की तरह एक्ट करता है। तो देखिए क्या है, फंगी जो आपका principal cause of number of disease in plants, यानी बहुत सारे क्या है आपको यहाँ पे डिजीज मिल जाएंगे जो कि प्लांट पे होते हैं फंगई के कारण। Specially the ones which are economically important for human consumption. हो सकता है कि भाई कुछ आपके स्पेशली इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट हो ह्यूमन के कंजप्शन के तहत, लेकिन आपके ज़्यादातर जो है वो आपके प्लांट डिजीज बनाते हैं। देखिए such important plant disease their causative fungal organism, ये टेबल में दे रखा है टेन पॉइंट फोर में, ठीक है। यहाँ पे आपका फंगल डिजीज है एंड then causative fungi है, जिन फंगई के द्वारा ये फंगई डिजीज होता है। जैसे कि black wart of potato, potato के ऊपर काले धब्बे, ये किस कैसे होता है, तो ये होता है साइकेट्रियम एंडोबायोटिकम, है ना, जो आलू के अंदर आपका क्या है काला काला हो जाता है ना, तो जस्ट ये इसके ये वाले फंगई कारण होता है। ये क्या है, सिनकाइट्रियम एंडोबायोटिकम, है ना, सही बोला मैंने अब। एंड उसके बाद देखिए क्या है, club root of cabbage, club root of जो कैबेज जो है इसमें भी फंगल डिजीज शायद मैंने देखा नहीं है, बट जो भी होता है वो क्या है, ऑल्पीडियम ब्रासिका जो फंगई है उसके कारण होता है। फिर एरोट ऑफ बाजरा, एर्गोट ऑफ बाजरा जो है, एर्गोट ऑफ बाजरा किसकी वजह से होता है, तो ये होता है आपका क्लेवी, क्लेविसेप्स माइक्रोसेफला, यानी वो बाजरे के ऊपर काले काले से क्या हो जाते हैं, दाग हो जाते हैं। And frog eye spot of tobacco, tobacco का जो लीव्स होता है ना, इस तरीके का लीव्स होता है ना, इस तरीके का, इसके लीव्स के ऊपर इस तरीके से, जिसे हम फ्रॉग आई कह रहे हैं ना, तो ये जस्ट ये एक तरीके के धब्बे पैचेस हो जाते हैं जो कि एक तरीके से बहुत ज़्यादा इकोनॉमिकली लॉस करते हैं जो टबैको ग्रोअर फार्मर होते हैं। तो ये क्या हो गया, सैक्रोस्पोरा एंड निकोटेनिया, निकोटाइनिया, हाँ ठीक है, टीनिया, देखिए निकोटिन सब्सटेंस के अंदर प्रेजेंट होता है, है ना, और इसके ऊपर लगने वाला जो फंगई है इसको हम क्या कहते हैं, सर्कोस्पोरा निकोटिना कहते हैं, है ना। उसके बाद लूज मूट ऑफ वीट, ये क्या करता है, जैसे कि आपने ये इस तरीके से वीट का जो ये हेयर होता है ना, ये हेयर होता है इस तरीके से, अगर मैं बनाऊं इस तरीके से, पहले के एक रुपए में होता था ये, अब नहीं होता। तो इसमें इस तरीके से हेयर होता है इनका, इस तरीके से। तो इसी के अंदर ये क्या है, जस्ट ये इसके अंदर फंगई आ जाता है और ये फंगई क्या करता है, इसके दाने को, ये जस्ट दाने को ये सड़ाना स्टार्ट कर देता है। एंड देन जब डिकम्पोज हो जाता है, जस्ट ये ब्लैकिश पाउडर, पाउडर की तरह एकदम उसके अंदर जो पैक्ड होता है ना, उसके अंदर ब्लैक पाउडर बसता है। तो एक तरीके से क्या कर देता है, डिकम्पोज कर देता है। ये किसकी वजह से होता है, तो ये हो गया आपका यूएस टेलेगो ट्रिक्टी के कारण होता है, ट्रिक्सी के कारण होता है, ठीक है। ये कॉजेटिव फंगई है जिसके कारण आपका जो है क्या कहते हैं, जो आपके वीट ग्रोअर फार्मर है उनको भी नुकसान झेलना पड़ता है। एंड उसके बाद लूज स्मट ऑफ सोरगम, ये सोरगम क्या है, ये सोरगम क्या है ध्यान भी नहीं आ रहा मुझे। तो जो भी आपका सोरगम, सोरगम में भी आपका क्या है, आ, किसकी वजह से होता है ये, ये हो गया आपका टॉलीस्पोरियम फिलीफेरम, ठीक है, टॉरिसोलियम फिलीफेरम के कारण इसमें क्या होता है, लूज मोट ऑफ, ये भी जस्ट ये क्या करता है, जो भी आपका जो सोरगम होता है ना, मेरे ख्याल से हाँ ये भी आपके सीरियल्स को ही कहते हैं शायद, है ना, सीरियल्स हो गए ना, अनाज हो गए ना, अनाज में आपके क्या है, जस्ट ये तो आपका वीट हो गया, वीट में स्पेसिफिकली ये यू, ये क्या है, यूस, यूस, आ, क्या कह रहा था मैं, हाँ, यूएस टेल्गो ट्रिक्सी के कारण होता है। देन इसमें आपका क्या है, लूज सीरियल्स में जो होने वाले हैं, ये, ये आपका होता है टॉली, टॉलीपोस्पोरियम फिलीफेरम, है ना। देन उसके बाद पाउडरी मिल्ड्यू ऑफ पी, यानी मिल्ड्यू जो आपका जो पी के ऊपर जो होता है, पी में होता है, है ना, जो कॉटनिस होता है, मैं भी शायद कॉटनिस वाला ही होगा ये। तो ये किसके कारण होता है, इरिसफाइड, क्या है, इरिसिफा, इरिसिफा पॉलीगोनी, है ना। तो ये आपका कॉजेटिव फंगई हो गया। एंड रस्ट ऑफ लिनसीड हो गया, ये किसके कारण होता है, मेलमस्पोरा lini. And stripe of wheat, ये किसके कारण होता है, हेलीमेंथोस्पोरियम सैटिवम। एंड उसके बाद टिक्की डिजीज ऑफ ग्राउंड नट, है ना, जस्ट ये भी आपका क्या है, ये पत्ते पे एक तरीके से पैचेस या पीला कर देता है पत्ते को, है ना। सैरकोस्पोरा एर्किडी कोला, है ना, तो ये आपका फंगई है, कॉजेटिव एजेंट है। Then chestnut blight, chestnut blight तो मेरे को चेस्टनट तो वो लग रहा है, वो सिंघाड़ा जो आता है ना, इस तरह का पानी फल जिसे हम कहते हैं, है ना, तो उस पर होने वाला जो डिजीज है वो किसके कारण होता है, तो वो होता है क्राइफोनेक्टेरिया पैरासिटिका, ठीक है, पैरासाइटिका। तो ये आपका कॉजेटिव फंगई हो गया। देन उसके बाद हम बात करेंगे disease cycle of pathogenic fungi Alternaria and, मतलब ये हम डिफरेंट सेक्शन में पढ़ेंगे, अभी तो इसमें टाइम है, हो सकता है वो नेक्स्ट पार्ट में हो। देन उसके बाद हम बात करें plant disease management require management of pathogens, ठीक है। अगर हमें प्लांट डिजीज का मैनेजमेंट करना है तो हमें मैनेजमेंट किसका करना होगा, पैथोजेंस का मैनेजमेंट सबसे पहले करना होगा। भाई ये पैथोजेंस ही ना लाखों का नुकसान कर देते हैं लोगों का। होस्ट एंड एनवायरनमेंट, ठीक है, होस्ट का भी और एनवायरनमेंट का भी, ठीक है, कि एनवायरनमेंट अगर उन्हें सूटेबल एनवायरनमेंट मिलेगा या सूटेबल होस्ट मिल जाए तो वो इजीली वो क्या है प्रोपोगेट कर देंगे, प्रोपोगेट कह रहा हूँ, डिस्पर्स कर देंगे, है ना। And then management of the pathogen involve the practices directed to the reduce, eradicate and prevent infection, ठीक है। अगर हमें मैनेजमेंट करना है पैथोजन का तो हमें उसमें क्या है बहुत सारे प्रैक्टिसेस को इन्वॉल्व करना होगा जो कि क्या कर सके, रिड्यूस कर सके, इरेडिकेट कर सके, कम कर सके और प्रिवेंट कर सके इन्फेक्शंस को, है ना, जो कि आपके फंगाई के कारण होते हैं। Management of host involves the practices directed to the improve the क्या है ये plant vigour and induce the क्या कहते हैं रेजिस्टेंस थ्रू द न्यूट्रिशन। देखिए क्या है कि जो मैनेजमेंट हम किस तरीके से कर सकते हैं, तो जो होस्ट है, होस्ट का जो इन्वॉल्वमेंट होता है, प्रैक्टिकल क्या है practices directed to improve the plant vigour and induce the क्या कहते हैं resistance, resistance through the nutrition, है ना, वो न्यूट्रिशन के थ्रू क्या है इंड्यूस कर सकें, एक तरीके से इंड्यूस का मतलब है ना बढ़ा देना, है ना, तो इंड्यूस करें। एंड देन उसके बाद क्या है, हाँ, और क्या लिखा है ये, हाँ, इंडक्शन ऑफ जेनेटिक रेजिस्टेंस, और एक तरीके से उसमें जो भी जेनेटिक रेजिस्टेंस उसमें पैदा करें, जो भी आपका है किसकी तरह, breeding and providing protection against attack by chemical means. जैसे कि आपका जो बहुत सारा सीड्स आता है, सीड्स जो कि फार्मर्स होते हैं, सब जो सीड्स होता है वो आपको किस तरीके का दिया जाता है, वो जस्ट जेनेटिक रेजिस्टेंस बनाया जाता है, जेनेटिक रेजिस्टेंट बनाया जाता है। यानी अगर वो जेनेटिक रेजिस्टेंस है, सीड है, और वो क्या है, वो हाइब्रिड सीड अगर वो फंगल प्रूफ है तो वो किसी मिट्टी में लगाया जाए उसमें क्या होगा, फंगल डिजीज या फिर फंगल पैथोजन्स का अटैक इस पे नहीं होगा, ठीक है। तो ये आपका क्या है, एक तरह के जेनेटिक रेजिस्टेंस के थ्रू भी हम क्या है आ, कर सकते हैं। देन उसमें क्या है अटैक बाय केमिकल मीन्स, वो किसी भी केमिकल मीन्स से वो मतलब केमिकल का अटैक से वो बच सकता है। देन उसके बाद देखिए क्या है, management of environment involves water management. और क्या है, हम मैनेजमेंट क्या कर सकते हैं एनवायरनमेंट में, हम वाटर मैनेजमेंट को कर सकते हैं, सॉइल का मैनेजमेंट कर सकते हैं और क्रॉप मैनेजमेंट कर सकते हैं। तो ये सारे मैनेजमेंट के थ्रू ही हम क्या है पैथोजेंस को रोक सकते हैं, है ना। देन देखिए आप फंगल एंटीबायोटिक्स, ड्रग्स एंड हेलिक्यू, ये क्या है हेलुसिनोजेंस जो है आपका, ये आपके क्या है ड्रग्स हैं, कुछ दवाइयाँ हैं, है ना, फार्मास्यूटिक सूटिकल इंडस्ट्रीज में ये कुछ इंपॉर्टेंट ड्रग्स हैं, है ना। तो ये सारी चीज़ें आपके क्या है फंगई से बनाई जाती है। अगर हम उन्नीस सौ उनतीस यानी 1929 की बात करें तो सर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग जो थे उन्होंने फर्स्टली स्टैब्लिश करा था रोल ऑफ फंगई का। क्या? तो उन्होंने एंटीबायोटिक सब्सटेंसेस का प्रोडक्शन किया। कैसे करा? तो उन्होंने एंटीबायोटिक पेनिसिलियम जो था फ्रॉम पेनिसिलियम नोटेटम से उन्होंने एक्सट्रैक्ट करा, निकाला, और पेनिसिलियम को एक ऑर्गेनिक सब्सटेंस यानी लीथल एक ऑर्गेनिक सब्सटेंस है जो कि लीथल वेपन है एक तरीके से, है ना, टू माइक्रोब्स, है ना, माइक्रोब्स को मारने के लिए बहुत आसानी से मार सकता है। It is far effective than ordinary drugs and germicide. और ये क्या है कि आपके जो भी आपके अदर जो जर्मिसाइड्स होते हैं जो माइक्रोब्स को किल करते हैं ना, उन ड्रग्स से क्या है ऑर्डिनरी ड्रग्स से बहुत ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस दिखाते हैं। हम बात करें फर्स्ट एंटीबायोटिक्स की, तो वो वाइडली यूज़ किया गया था सेकेंड वर्ल्ड वॉर में। जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जो भी आपके वायरल, वायरल कह रहा हूँ, बैक्टीरियल डिजीज जो फैल रहे थे वो एंटीबायोटिक से ही रिजॉल्व हो पाया था। देन देखिए क्या है, पेनिसिलियम जो है ट्रीमेंडस इंडस्ट्रीज की बात करें, एप्लीकेशंस की बात करें, तो वो जो प्रोडक्शन ऑफ एंटीबायोटिक्स के लिए ही यूज़ किया जाता है पेनिसिलियम, ठीक है। वैसे तो अभी हमने पेनिसिलियम का यूज़ हमने चीज़ मैन्युफैक्चरिंग में भी देखा, बट यहाँ पे अभी हम बात करें एंटीबायोटिक और ड्रग्स की बात करें तो इसमें आपका बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। ये जो स्पीसीज है वो मोस्ट कॉमन होते हैं और रिगार्ड टू ये क्या है पेनिसिलियम क्राइसोजिनम फॉर पेनिसिलिन, है ना, एंड पी ये क्या है griseofulvum for griseofulvin. It is worth, ये सारी दवाई के ड्रग्स के नाम है, ठीक है। ड्रग्स का मतलब वो ड्रग्स मत समझना आप, ठीक है, ड्रग्स का मतलब दवाइयाँ की बात की जा रही है यहाँ पे। It is worth mentioning here that the species P notatum which are which penicillin was first discovered, जो पी नोटेटम था जिसका पेनिसिलिन जो आपका क्या कहते हैं एंटीबायोटिक था, वो जो पहली बार जब डिस्कवर किया गया था, is not commonly used for manufacturing penicillin anymore. और अब जो है इसका जो ज़्यादा यूज़ किया भी नहीं जाता है, ठीक है, मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए पेनिसिलिन, पेनिसिलिन का, ठीक है। टुडे जो है मोर देन थाउजेंड एंटीबायोटिक्स, यानी हजार से भी ज़्यादा आपको क्या है एंटीबायोटिक्स प्रोड्यूस होते हुए मिल जाएंगे। About six genera of fungi, यानी सिक्स जेनरा जो है फंगई का, सिक्स जेनरा सोच सकते हैं आप, फंगई का यूज किया जाता है क्या बनाने के लिए, एंटीबायोटिक्स, एंटीबायोटिक्स, ठीक है। एक है आपका ये सेफेलोस्पोरियम है और एक है आपका एक्रोमोनियम, और produce potent antibiotic, potent antibiotic बनाने के लिए किया जाता है। सेफेलोस्पोरिन कैपेबल होता है acting on a wide variety of pathogen bacteria, ठीक है, जो भी आपके पैथोजेनिक बैक्टीरिया होते हैं उनको किल करने के लिए, मारने के लिए एक तरीके से बहुत ही बढ़िया होता है ये सेफेलोस्पोरिन, ठीक है। एंड उसके बाद हम बात करें one well known, well known non antibiotic use of microbial secondary क्या है ये मेटाबोलाइट्स रिलेट्स टू एरोगेट क्या है एल्कलॉइड्स। तो देखिए क्या है ये एरोगेट एल्कलॉइड्स क्या होता है, जस्ट ये एक तरीके का आ, आपका ये ड्रग होता है, या मैं बोलूँ ड्रग कंपोनेंट होता है, है ना। ये यूज़ किया जाता है, ये मेटाबोलाइट्स किस में यूज़ किया जाता है, ये ये मेटाबोलाइट्स यूज़ किया जाता है जैसे कि आपका हेडेक हो गया ना, हेडेक जिसे हेडेचेस भी बोल देते हैं कुछ लोग, तो हेडेक जो हो गया, हेडेक में इसका क्या है यूज़ किया जाता है, इस ये जो सब्सटेंस है, ये कंपोनेंट है, इसका यूज़ किया जाता है, ठीक है। ये जस्ट किससे प्रोवाइड कर मिलता है ये हमें, तो ये नॉन एंटीबायोटिक यूज़ हो गया इसका, और ये माइक्रोबियल सेकेंडरी और माइक्रोबियल यूज़ के लिए भी नहीं हो गया ये, तो ये एक तरीके का आ, सिर दर्द के लिए यूज़ किया जाता है ये फंगिक में। ये क्या है सिल्वेसिप्स, क्या मैं कह रहा हूँ, क्लेविसेप्स जो है आपका, ये क्या purpurea produces sclerotia in the ovaries of sclerotia in the ovaries, sclerotia in the ovaries of the flower of grasses such as rye, ठीक है, जो कि आपके राई होते हैं ना, राई, राई हम इसको, इसको भी हम सीरियल्स ही कह रहे हैं, बहुत सीरियल्स ही, जो अनाज वगैरह होते हैं ना, अनाज में जो उसके दाने होते हैं, जस्ट दाने में आपके क्या हो जाते हैं, ग्रास वाले जो प्लांट होते हैं, जितने भी आपके ग्रास वाले प्लांट होते हैं ना, जिसमें से अनाज उगता है ना, तो उसमें आपको क्या है, आपको ये एक तरीके से उनका जो फ्लावर होता है, ये जैसे कि अगर मैं बात करूँ ये फ्लावर है, तो उनके जो बर्ड में वो क्या कर देते हैं, स्क्लेरोटिया जो है, उनके ओवेरी में, उनके ओवेरीज में स्क्लेरोटिया प्रोड्यूस कर देते हैं, है ना। स्क्लेरोटिया जस्ट एज अ वो पैथोजन की तरह वर्क करता है। तो sclerotium is called the ergot of rye, और जो उसमें जो स्क्लेरोटियम जो होता है उसको कहेंगे एरोगेट ऑफ राई। एरोगेट जो है यूज़ किया जाता है वेटरनरी एंड ह्यूमन मेडिसिन के लिए भी यूज़ किया जाता है एरोगेट, एर्गोट, ठीक है, याद रखिएगा। It contains a mixture of alkaloids, ये भी एक तरीके का मतलब जो ये इसमें क्या कहते हैं, जो ड्रग का कंटेंट है वो उसमें क्या है, मिक्सचर ऑफ एल्कलॉइड्स है। एंड उसके बाद ये रैपिड एंड पावरफुल कॉन्ट्रैक्शन करता है यूटरस का, यानी जब क्या होता है, जैसे कि चाइल्ड बर्थ होता है ना, चाइल्ड बर्थ, चाइल्ड बर्थ, तो चाइल्ड बर्थ में क्या होता है, यूट्रस से जो ब्लीडिंग होती है उसको कंट्रोल करने के लिए जस्ट हम किसका यूज़ करते हैं, तो हम इसका करते हैं एर्गोट का यूज़ करते हैं। तो ध्यान में रखिएगा इस बात को, इंपॉर्टेंट है ये, अगर पूछा जाए तो आप लिख दीजिएगा। देन उसके बाद क्या है, ergot is a rich source of many bioactive substances use for pharmacologist, ठीक है। एर्गोट जो है रिच सोर्स होता है किसका, बायोएक्टिव सब्सटेंस जो होते हैं आपके, जो कि फार्माकोलॉजिस्ट जो आपके फार्मास्यूटिकल डिपार्टमेंट में जो होते हैं ना मेडिसिन बनाने के लिए यूज करते हैं, वो सिंथेसिस करते हैं derivatives of ergot alkaloids and against used against the nervous disorder हो गया आपका, माइग्रेन हो गया, या फिर पार्क, ये क्या हो गया, पार्किंसोनिज्म हो गया, या फिर सेंसर डेमेंटिया हो गया, ये सारे जो डिजीज हैं, डिजीज कह सकते हैं इसको या डिसऑर्डर कहें, तो इनमें क्या है, इसका एर्गोट एल्कलॉइड जो आपका ड्रग है उसका यूज किया जाता है काफी पैमाने। बात करें हम जाइंट पफबॉल का एंड क्लेवेटिया की बात करें, वो क्या है, एंटी कैंसर सब्सटेंस को कैरी कर, करता है, है ना, जिसे हम क्या कहते हैं, कैल्वेसिन कहते हैं। क्या कहते हैं, कैल्वेसिन, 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 याद रखिएगा कैल्वेसिन। एंड देन क्या है, one of the most powerful halo क्या है, हेलोसिनोजेंस जो आपके दिमागी बीमारी के लिए जो यूज किया जाता है वो आ गया आपका लाइसर्जेनिक एसिड डाई, ये क्या है, डाइथाइलामाइड, है ना, एलएसडी जिसे कहते हैं, एलएसडी, एलएसडी का यूज किया जाता है। प्रोड्यूस साइको, ये क्या है, ये साइक psychedelic effects in the human brain, जो आपका साइकेडेलिक इफेक्ट्स होता है ह्यूमन ब्रेन में उसके लिए यूज किया जाता है, जो भी आपका दिमागी बीमारी होता है ना उसमें यूज किया जाता है। मैनी मशरूम जो हैं आपके, जैसे कि कोनो कॉनकाइब हो गया, या फिर सीलो काइब हो गया, या फिर स्ट्रोपो स्ट्रोफेरिया हो गया, है ना, from Mexico produce similar hallucinogens known as सिलोसिन एंड सिलोसाइबिन, है ना। तो ये मैक्सिको में आपका होता है, ठीक है। आपका मेनी मशरूम जो हो गया साइनो सेब एंड सिलो क्या है psilocybe and Stramenopilia from maximum produce similar hallucinogens known as psilocin and psilocybin, ठीक है, याद रखिएगा। देन उसके बाद हम बात करें पॉइजनस मशरूम जो होते हैं वो क्या है, are also important sources of drugs use for treating human element. क्या है, पॉइजनस मशरूम जो है वो जस्ट इंपॉर्टेंट यूज होता है उनका किसमें, जो कि ह्यूमन के जो भी आपके डिजीज होते हैं ना उसमें यूज किया जाता है एलिमेंट। एक मिनट के लिए मैं थोड़ा सा क्विट करता हूँ, रोकता हूँ वीडियो, ठीक है, क्योंकि बहुत ज़्यादा बाहर शोर हो रहा है। फिर से मैं अभी स्टार्ट करूँगा, एक लेट्स स्टार्ट अगेन। तो शोर थोड़ा कम हो गया, तो देन हम फिर से स्टार्ट करते हैं फ्रॉम एमेंटिया मुस्केरिया, ठीक है। तो ये आपका जो पॉइजनस मशरूम है वो इंपॉर्टेंट सोर्स होता है जो कि हमें जो ह्यूमन एलिमेंट्स जो होते हैं उनमें उनका ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है। एलिमेंट्स यानी एलिमेंट्री कैनाल की ही बात करूँगा मैं भी। Greatly helped in our understanding of transmission of nerve impulse. हाँ, ये क्या है, इसमें भी हेल्प करते हैं जो हमारे क्या है, जो हमारे नर्व के अंदर जो इम्पल्स का जो ट्रांसमिशन होता है उसको भी समझने के लिए हम क्या है मस्कराइन का भी यूज़ करते हैं, मस्कराइन का, है ना। देन मशरूम एमेंटिया एंड ये क्या है ग्लेनेरिया, सॉरी ये क्या है ग्लेरिना, है ना, ग्लेरिना और गाय Gyromitra and produces toxin that cause cellular destruction, है ना, जो सेलुलर डिस्ट्रक्शन करने के लिए ये सारे जो मशरूम्स या टाइप्स ऑफ फंगाई हैं उनका यूज़ करते हैं। टॉक्सिन जो हमारा हो गया कॉप्रिनस और क्या है ये लोनोकाइब और क्लाइटोकाइब हो गया, इफेक्ट ऑटोनोमस नर्वस सिस्टम, ठीक है, ऑटोनोमस नर्वस सिस्टम के लिए ये जो टॉक्सिक्स जो हैं इनका यूज़ करते हैं। हमारा सेंट्रल नर्वस सिस्टम जो है अफेक्ट करता है इन टॉक्सिन द्वारा जो कि रिलीज किया जाता है एमेंटिया से, ठीक है, ये सिलोकाइब कहलाता है, सिलोकाइब कहलाता है। देन उसके बाद देखिए क्या toxin from several mushroom cause gastrointestinal क्या है इरिटेशन। तो कुछ ऐसे आपके मशरूम होते हैं जिसमें टॉक्सिन जो प्रेजेंट होता है वो एक तरीके से आपके पेट में, आपके स्टमक में इरिटेशन पैदा कर सकते हैं। आपके ग्लोबीफॉर्म्स हो गए, ये क्या है ग्रेविलॉन, ग्रेवियोलेंस प्रोड्यूस एयर फ्रेशनर, है ना, एयर फ्रेशनर के लिए भी यूज किया जाता है। देन उसके बाद हम बात करें कुछ ऐसे फंगल डिजीज जो कि ह्यूमन और एनिमल में होते हैं, ठीक है। तो आप जानते होंगे जैसे कि डिवास्टिंग इफेक्ट होता है फंगल डिजीज के कारण प्लांट में। फंगई जो है एक तरीके से बहुत सारी डिजीज का काउज काउजेज काउजिंग एलिमेंट होता है ना, काउजिंग एलिमेंट, तो बहुत सारे डिजीज हो गए एनिमल में, ह्यूमन बीइंग में होते हैं इसके कारण। हम बात करें ह्यूमन बीइंग की तो जैसे कि आपका माइकोसिस हो गया, या फिर एलर्जीज हो गया, फिर टॉक्सिकोसिस हो गया, ये सारी जो डिजीज हैं वो किसके कारण होती है, तो ये सारे आपके क्या कहते हैं फंगाई के कारण देखने को मिल जाएगी। देन उसके बाद देखिए क्या है, माइकोसिस जो है आपके, ये क्या है, डिजीज जो है ये कैसा होता है, resulting from invasion of living cell by fungi, यानी कोई लिविंग सेल हमारे अंदर प्रेजेंट है उस पर क्या है, एक तरीके से उनका इन्वेजन हो जाता है, एक तरह से कब्जा हो जाता है और वो काफ़ी समय तक उसमें रहते हैं, ठीक है। देन उसके बाद allergies are disease resulting from the development of hypersensitivity fungal antigens, ठीक है। ये जो एलर्जीज जो हैं जो कि आपके फंगल FUNGUS द्वारा होते हैं, वो डिजीज जो है एक तरीके से हाइपर सेंसिटिविटी जो हमारे फंगल एंटीजेंस के कारण जो हो जाता है वो आपको देखने को मिलता है। एंड टॉक्सिकोज जो है आपका वो एक तरीके से इलनेस पैदा करता है due to ingesting toxic fungal metabolic bolites formed in the food due to fungi, ठीक है। एक तरीके से बीमारी पैदा करता है ना, जो कि क्या है due to ingest of toxic fungal, यानी अगर टॉक्सिक फंगल इंजेस्ट कर लिया, उसके मेटाबोलाइट्स को हमने इंजेस्ट कर लिया है ना, जो कि आपके क्या है आपके फंगी उस फूड में फॉर्म हुए, तो उसमें क्या होगा, besides the producing toxic the fungi can induce host plant and produce toxic substance, ठीक है। वो क्या करेगा, इंड्यूस करेगा होस्ट प्लांट होस्ट को एंड उसके बाद रिड्यूस करेगा किसको आपका, सॉरी रिड्यूस करेगा, प्रोड्यूस करेगा टॉक्सिक सब्सटेंस को, ठीक है, होस्ट प्लांट में। और ये क्या है, माइकोटॉक्सिन्स की बात करें, ये सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स होते हैं ये भी। आ, तो इसमें क्या है, produce by the fungi can cause unnatural changes in the host, मतलब कई सारे अननेचुरल चेंजेस आपके हो जाते हैं। ये सिस्टमेटिक और डीप माइकोसिस जो हैं वो ओपन क्या होते हैं, फैटल भी हो सकते हैं, यानी मृत्युदायक भी हो सकते हैं और सीरियस भी हो सकते हैं, ठीक है, इंसान की मृत्यु तक हो सकती है, ऐसा है। The organism invade subcutaneous tissues और lungs from where they are establish, they get establish and produce the disease. ये क्या है कि जो ऑर्गेनिज्म है जो कि इन्वेड करता है ये टिश्यू को, लंग के टिश्यू को, है ना, from where they get establish, जहाँ पे वो एस्टेब्लिश होते हैं ना, और वहाँ पे क्या है, प्रोड्यूस कर देता है डिजीज को, लंग्स में होता है ये, ठीक है। Many of them are airborne and enter the body through the respiratory tract. Mostly क्या होते हैं, एयरबॉर्न होते हैं, इनके स्पोर्स एयर में होते हैं एंड देन जैसे ही हम क्या है इनहेल कर लेते हैं उसे तो वो हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक पे आ जाते हैं। इसका जो सिम्टम है, सॉरी सिम्टम है वो क्या है, this systematic mycosis resemble tuberculosis and क्या और अदर डिजीज, यानी ट्यूबरक्लोसिस या फिर अन्य डिजीज इसमें हो सकते हैं। जैसा कि आपको मतलब ट्यूबरक्लोसिस में देखते हैं ना, वैसे ही आपको इसमें भी देखने को मिलेगा, आपके एल्वियोलस में वाटर फिल हो जाएगा, भर जाएगा, है ना, तो इस तरीके का आपका होता है। देन उसके बाद हम बात करें एक्यूरेट एक्यूरेट डायग्नोसिस अगर नहीं मिले इस डिजीज को तो वो क्या है, प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं मिले तो एक तरीके से मृत्युदायक हो सकता, मर सकता है ना। अ, तो इसको एसेंशियल और प्रॉपर ट्रीटमेंट मिलना चाहिए। Treatment some of the commonest disease caused by the, ये क्या है, डर्मेटोफाइट। डर्मेटोफाइट्स क्या होते हैं? uh, तो डर्मेटोफाइट्स जस्ट कुछ नहीं होते, वो चर्म रोग होते हैं ना, चर्म रोग है ना। तो डर्मल डिजीज जो भी होते हैं आपके डर्मल डिजीज, वो क्या होते हैं मैमल्स के ऊपर रिंग वॉर्म, है ना, दाद खाज खुजली जिसे कहते हैं हम, फेशियल एक्जिमास, ये क्या है स्पोरोट्रिकोसिस, है ना, ये सारे आपके किसके कारण होते हैं, रिंग वॉर्म के कारण, मतलब, अ, क्या होता है डर्मल डिजीज होते हैं, ठीक है, स्किन पे हो जाते हैं, खुजली बहुत होती है इसके कारण। देन उसके बाद क्या है, कुछ ऐसे, अ, रिंग वॉर्म होते हैं जो कि अनएडेड आई से हमें नहीं दिखे, है ना, form the patches of dry, और वो एक ड्राई पैचेज बना देते हैं, कुछ इस तरीके का ड्राई पैचेज आपके स्किन पे हो जाएगा, है ना। आ, ये क्या करेगा, crusty skin covered with scales और स्कैब्स, और वो क्रस्टी स्किन क्या है, स्केल्स और स्कैब्स से कवर्ड हो जाएगा, कुछ अजीब सा एकदम बड़ा ही गंदा सा दिखता है वो। एंड बात करें there are cutaneous skin infection, cutaneous skin infection कैसे है, वेरिस, वेरिस नेम इनका, हर्प्स हो गया, फिर क्या हो गया डर्म, डर्मेटाइसिस हो गया, टीनी, टीनिया हो गया, दांत खाज खुजली जिसे हम कहते हैं ना, ये सारे वही वाले, अ, रोग हैं। अ, देन उसके बाद क्या है, they are caused by the growth of the fungi which live either upon the surface of the skin and hair of the animal. क्या है, या तो वो क्या है स्किन पे रहेगा या फिर आपको एनिमल्स के हेयर में मिल जाएगा, ठीक है। आपका जो वो डैंड्रफ भी होता है ना, मैंने अभी बताया था, डैंड्रफ भी आपका इसी के कारण, अ, होता है, ठीक है। उसके बाद आपका क्या है, रिंग वॉर्म फेवस, और क्या है कॉज बाय पैरासाइटिक फंगई, जो कि आपका क्या है ट्रिकोफाइटन एंड माइक्रोस्पोरम जो है, ये आपके टाइप्स है फंगई के, अ, ये रिंग वॉर्म इसी के कारण होता है, याद रखिएगा। फेवस जो है आपके वो किसके द्वारा कॉज होते हैं, तो आपके पैरासाइटिक फंगई हो गए ट्रिकोफाइटन एंड माइक्रोस्पोरम, ये जो दो फंगई हैं इन्हीं के कारण ले-, रिंग वॉर्म, अ, और या फेवस डिजीज है वो आपका होता है। न्यूमोसाइटिस एंड, अ, साइकेनिसिकी जो है आपका कॉजेज वायलेंट न्यूमोनिया, अ, ह्यूमंस, ठीक है। जो आपका ये जो वायलेंट न्यूमोनिया है इसके भी एक तरीके से, अ, कॉजेटिव एजेंट की तरह वर्क करता है, ठीक है। तो ह्यूमन में आपका ये न्यूमोनिया भी इसके कारण हो जाता है। देन उसके बाद फेवस जो है आपका इफेक्ट करता है, डॉग हो गया, कैट हो गया, राइट हो गया, माइस हो गया एंड समटाइम फोल को भी ये क्या करता है, इम्पैक्ट करता है, है ना। इसमें जो फॉर्मेशन होता है स्केल्स का वो किस तरीके का होता है, डिप्रेशन इन देयर सेंटर, यानी एक तरीके से सेंटर में एक तरीके से गड्ढा सा हो जाता है, गड्ढा डिप्रेशन हो जाता है। And giving the appearance, appearance suggestive of favus just honeycomb, मतलब बहुत ही घिनौना टाइप आपको देखने को लगेगा। जस्ट आपने हानीकॉम का छत्ता देखा ना, जस्ट उस तरीके का एक तरीके से, अ, डिजीज हो जाता है in dogs, cats, rat, mice वगैरह पे, तो बहुत ही बेकार लगता है, मुझे बोलने में भी अच्छा नहीं लग रहा है। देन उसके बाद देखिए क्या है, फैसिल एक्जिमा जो है वो आपके क्या है, सिप हो गया, कैटल हो गया, किसी भी तरीके के जानवर है उसमें आपको क्या है फैसिल एक्जिमा आपको देखने को मिलेगा। ये कॉमनली न्यूजीलैंड में, ऑस्ट्रेलिया में आपको मिल जाएंगे, ठीक है। एंड ये जो है caused by the fungus Pithomyces, ये क्या है, चार्टरम, चार्टरम के कारण ही होता है। एंड ये फ्यूगस, ये क्या मैंने बोला था, पिथोमाइसिस चार्टरम के कारण होता है। And it produces the poisonous substance, वो पॉइजनस सब्सटेंस को प्रोड्यूस करता है जिसे हम क्या कहते हैं, स्पोरोडिज्म, डिस्मिन कहते हैं, which actually responsible for the disease. यही आपका जो सब्सटेंस है वही डिजीज के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। अल्टरनेशन, sorry Alternaria and Aspergillus, Clavaria, ये क्या है, Fusarium and new fungal genera which are found in the air and allergic to the human being, है ना। ये सारे क्या हैं, ये जो जितने भी आपके ये फ्यू जनरा हैं, फंगल जनरा हैं, जो कि आपके एयर में एकदम उड़ते रहते हैं, हवा में, हवा में उड़ते रहते हैं, और जैसे ही वो स्किन पे या फिर ये कहते हैं स्किन के अंदर चले जाएँ तो वो एक तरीके से डिजीज काउज करते हैं। अल्टरनेरिया अल्टरनेटा जो है आपका, या फिर अल्टरने अल्टरनेरिया इन्फेक्टोरिया जो है आपका, या फिर अल्टरनेरिया आ, ये क्या है, लॉन्गी लॉन्गी पेस से है, ये रेयर है पर क्या है, अपॉर्चुनिस्टिक है ह्यूमन पैथोजन, यानी ह्यूमन में होने वाले ये आ, कुछ डिजीज काउजिंग एलिमेंट्स है। They are associated with cutaneous chitinous tissues of ear, bones, noses, nose and urinary duct में ये क्या है, ये एक तरीके से जहाँ पे काइटिनस टिश्यूज होते हैं ना, वहाँ पे आपका क्या है इस तरीके से वो क्या कहते हैं एक तरीके से इम्पैक्ट डालते हैं। देन उसके बाद हम बात करें fungi in bio control. Fungi को हम बायो कंट्रोल की तरह कैसे यूज करते हैं। बायो कंट्रोल क्या, जस्ट पेस्टिसाइड्स, पेस्टिसाइड्स वगैरह होते हैं ना, उसकी बात हम कर रहे हैं। तो देखिए क्या है, बहुत से जो इंसेक्ट होते हैं या एफिड्स हो गए हैं ना, मक्खी होती है ना, बहुत सी मक्खी होती है, सफ़ेद मक्खी होती है जो कि हमारे क्या कहते हैं फार्मर्स को बहुत ही ज़्यादा इकोनॉमिकली लॉस देती है। तो देखिए क्या है, ये अदर एनिमल्स हो गए जो कि अटैक करते हैं क्रॉप प्लांट को, है ना, वो क्या करते हैं, डैमेज सिर्फ प्लांट को डैमेज नहीं करते, फिजिकली बाय कटिंग, ईटिंग और सकिंग, ठीक है, खा के या फिर काट के या फिर पका के, जो भी है वो नहीं करते। साथ साथ वो अपने साथ जो डिजीज कैरिंग बैक्टीरियाज होते हैं, वायरस होते हैं, उनको भी क्या कर देते हैं, इंजेक्ट होती है। आप सभी को मालूम होगा कि उस पर जो सेल वॉल होता है वो आ, क्या कहते हैं, सेलुलोज का बना होता है, और एक तरीके से सेल वॉल जो है अंदर में काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से ना रोकता है इन सारे वायलेंट जो भी आपके हैं, वायलेंट कह रहा हूँ, बैक्टीरिया हो गया, वायरस हो गया, इन सबको जाने से रोकता है। लेकिन ये क्या करते हैं, ये जो इंसेक्ट होते हैं बहुत ही ज़्यादा एक तरीके से, एक तरीके से एक डिजीज कैरिंग एलिमेंट कहते हैं, डिजीज कैरियर, तो कैरियर के का, का, का काम करते हैं ये। Therefore it is necessary to control insect population. तो हमें जरूरी है कि भाई इंसेक्ट का पॉपुलेशन कंट्रोल करो, अपने क्रॉप्स को बचाओ, है ना। तो इसके लिए हमें इसे अचीव करने के लिए हम क्या इन एंटोमोपैथोजोन जो है एंड बायो क्या कहते हैं इंसेक्टिसाइड जिसे कहते हैं, इसकी तरह हम इसको यूज करते हैं। कैसे, तो काइट्राइड हो गया आपका, काइट्राइड, काइट्रोडो क्या माइकोटा वाला, तो इसमें आपका हो गया सिलोमाइसिस जो है आपका, वो parasitize the mosquito larva. Coelomyces जो है वो पैरासाइटिस किसे करता है, मॉस्किटो लार्वा को पैरासाइटाइज कर देता है। And it could be valuable biological control agent, ठीक है। और ये क्या है, एक तरीके से वैल्यूएबल बायोलॉजिकल कंट्रोल एजेंट की तरह भी हम इसका यूज कर सकते हैं। तो कैसे करते हैं देखो, ये क्या है एंटोमैथो, ये क्या है एंटोमोपैथोजेंस जो है may either cause disease and target the largest uh, target insects or may kill the uh, them there themselves in the combination of chemical insecticide. ये क्या है कि ये जो इंसेक्ट्स होते हैं उनको क्या है, मार भी सकते हैं, टारगेट भी कर सकते हैं और मार भी सकते हैं, है ना। अगर मान लीजिए कि इनको है कॉम्बिनेशन कर दिया जाए केमिकल इंसेक्टिसाइड्स के साथ तो ये ज़्यादा क्या है, वर्क करते हैं अच्छे से। It known that over the 500 species of fungi in ento ये क्या है पैथरोल्स जो है can infect the and kill various insects, ठीक है। तो ये जो 500 स्पीसीज जो होते हैं ना फंगाई के, उससे भी ज़्यादा होते हैं ये, ये, ये एंटो, एंटोमोपैथरोल्स जो हैं, ये क्या है किल करते हैं वेरियस इंसेक्ट को। जो फंगई जो इसके अंदर डाला जाता है इसे पावरफुल अल्टरनेटिव मेथड बना देता है biologically controlling various insect without using chemical, ठीक है। बिना केमिकल का यूज करे हम क्या है काफ़ी इंसेक्ट्स को मारते हैं। एंड उसके बाद which are harmful to human domestic animals and environment. हाँ, तो इनको एनवायरनमेंट से, वो क्या कहते हैं हार्मफुल होते हैं ना ये जितने भी आपके इंसेक्ट्स होते हैं, मतलब केमिकल जो हम यूज़ करते हैं जो कि आपके क्या होते हैं हार्मफुल होते हैं इंसान के लिए, डोमेस्टिक एनिमल्स के एनवायरनमेंट के लिए, तो उससे भी हम क्या है प्रोटेक्ट कर सकते हैं हम। देन उसके बाद हम बात करें माइक्रोबियल इंसेक्टिसाइड्स की, जो अभी हमने देखा वो जनरली आपके क्या है प्रोड्यूस नो एडवर्स एनवायरमेंटल और हेल्थ इफेक्ट, ठीक है। उसका कोई भी एक तरीके से एडवर्स एनवायरमेंटल हेल्थ इम्पैक्ट नहीं देखने को मिला है, इसलिए ये क्या है यूएस में आपके mites, beetle and caterpillar pest और क्रॉप्स और स्टोर ग्रेन करने के लिए प्रोडक्ट को एक तरीके से सक्सेसफुली कंट्रोल किया जाता है। ये क्या है एंटोमोपैथोरा से, ठीक है, पैथोरा से, वायरुलेंटा एंड हिरोसुटेला थॉम थॉमसोनी, है ना। तो ये दो आपके क्या हैं फंगई हैं जिनके थ्रू हम क्या है इन सारे आ, क्या कहते हैं आपके पेस्ट को कंट्रोल करने का काम करते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट एग्जांपल है फंगल हेमेटोफोर्स इंक्लूड, जैसे कि काइट्राइड हो गया और लेजेंडियम हो गया, जैसे कि ओमाइसेट्स भी कहते हैं, है ना, पैरासाइटिज्म द मॉस्किटो, मॉस्किटो को पैरासाइटाइज करता है। देन उसके बाद पैरासाइटाइज मतलब समझ रहे हो, जस्ट मॉस्किटो को पैरासाइट बनाएगा एंड देन उसके बाद उसको किल कर देगा, है ना। या फिर जो अदर क्या कहते हैं माइट्स हो गया, उनको भी क्या है उनको जस्ट पैरासाइट बनाएगा, उसमें ग्रो होगा, उनके न्यूट्रिशन को सक कर लेगा, एब्जॉर्ब कर लेगा एंड देन वो मर जाएगा। तो कुछ इस तरीके का ही काम होता है। एंड ये क्या है एंटमो एंटोमोप्थोरा पैरासाइटाइज पैरासाइटाइजेस एफिड्स एंड कैटरपिलर्स को, एंड वर्टिकुलम जो पैथोजेनिक जो है वो क्या करता है एफिड्स और वाइट फ्लाइज जो सफ़ेद मक्खी होता है ना उनको क्या करता है पैरासिटाइज करने का काम करता है, पैथोजेनिक होते हैं। देन उसके बाद माइक्रोरेजियल फंगई, माइक्रोरेजियल फंगई कौन से होते हैं, तो distribution of fungi generally confined to क्या है to the six inches of the soil, लगभग लगभग क्या है सिक्स इंचेस तक आपको क्या है आपको ये फंगई आपको जनरली मिल जाएंगे, है ना। देन उसके बाद देखिए क्या है सॉइल जो है कंटेन करता है लार्ज अरे ऑफ क्या कहते हैं inorganic and organic substance and microbes, ठीक है। एक लिस्ट होता है इनऑर्गेनिक या फिर ऑर्गेनिक सब्सटेंस का, तो लगभग बहुत ही ज़्यादा लंबा लिस्ट होता है उनका। देन उसके बाद जिसमें इनऑर्गेनिक ऑर्गेनिक सब्सटेंस और माइक्रोब्स वो कंटेन करके रखते हैं ना soil. And particularly fungi involve होता है biological transformation of various substances के लिए। फंगई क्या करता है बहुत से जो बायोलॉजिकल ट्रांसफॉर्मेशन जो है अलग अलग सब्सटेंसेस का वो फंगाई के ही द्वारा करा जाता है। जैसे कि हम माउल्ड की बात करें वो क्वाइट इंपॉर्टेंट है because they decompose the cellulose. Cellulose को डिकम्पोज करने का, घास है, घास पड़ा हुआ है, है उसको डिकम्पोज कौन करेगा, जस्ट ये करेगा, क्या नाम, माउल्ड करेगा। Protein and other complex organic substances, ठीक है, ये सारे काम इनके द्वारा किया जाता है, फंगाई के द्वारा किया जाता है। Specialised habitat in soil is constitute by the rhizosphere, the immediate vicinity of the plant root. This is reason of high microbial activity. The microorganisms associated with the microsphere and represent the example of mutualistic interaction because large ये जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो एसोसिएट करते हैं ना राइजोस्फीयर के साथ, है ना, राइजोस्फीयर जस्ट वो रूट्स में होते हैं, तो एक तरीके से म्यूचुअलिस्टिक इंटरेक्शन होता है। क्योंकि क्यों होता है? क्योंकि जो अमाउंट ऑफ जो शुगर हो गया, अमीनो एसिड हो गया, या फिर उनके डेरिवेटिव्स हो गए, है ना, शुगर ये सॉरी न्यूक्लिक एसिड हो गए, है ना, वो सर्व करते हैं एज अ फूड किसके लिए, फंगाई के लिए, है ना। और भी अदर ऑर्गेनिज्म होते हैं जो कि एक्सक्रीटेड बाय द रूट्स, जो कि एक्सक्रीट कर देते हैं ना रूट्स के द्वारा, तो वो सारी चीज़ें क्या है, यूज कर लेते हैं ये। देन उसके बाद राइजोस्फीयर जो है organism not only degrade complex substrate, ठीक है, वो सिर्फ ऐसा नहीं है कि कॉम्प्लेक्स डिग्रेड को सबस्ट्रेट को ही डिग्रेड कर रहा है, but provide nutrients and sometimes also produce क्या है, सर्टेन प्लांट ग्रोथ हार्मोन, यानी प्लांट्स के लिए भी अगर ये प्लांट्स के रूट्स में मौजूद हैं तो प्लांट को बढ़ने के लिए भी काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है, क्योंकि वो plant root plant growth hormones का प्रोडक्शन करता है, ठीक है। हम इसके बारे में क्या है नेक्स्ट यूनिट में और भी अच्छे से पढ़ेंगे किसके, माइक्रोराइजियल फंगाई के बारे में। तो यहाँ पे अभी हम देख लें कुछ क्वेश्चंस वगैरह हैं, क्वेश्चंस बहुत ईजी हैं। यहाँ पे देखिए आपके क्या है, काइट्रिड है, तो काइट्रिड आपका किसमें आएगा बताइए, काइट्रिड आपके किस टाइप के आपके आ, क्या कहते हैं habitat mention in the column two, ये हैबिटेट में रहते हैं। तो यहाँ पे आपका जो आंसर होना चाहिए क्या होना चाहिए, तीसरा है ना, हाँ, तो ये हो जाएगा आपका, हाँ काइट्रिड आपका क्या गट्स ऑफ हार्बीवोरस मिल जाएगा, यानी रूमेन एनिमल जो होते हैं उसमें आपको क्या है, आपको काइट्रिड मिल जाएगा। देन उसके बाद राइजोपस जो है इसके किसमें मिलेगा, स्टेल ब्रेड है ना, ये स्टेल ब्रेड जो होता है, गीला ब्रेड हो गया, ये आपको उसमें मिल जाएगा। देन मशरूम की बात करें तो बताइए कहाँ होगा, एक्टिवेटेड स्लज या फिर लॉन्स है, तो ये होगा मशरूम आपका होगा लॉन्स में होता है ये, एंड जूफाइगोस आपका क्या होगा, एक्टिवेटेड स्लज में, है ना। देन उसके बाद यहाँ पे चूज करना है correct alternative mention of the bracket brackets का। देखो क्या है, राइजोपस जो यूज किया जाता है ऑब्टेन क्या है, एमाइलेज या फिर कैटाइलेज, कौन सा एंजाइम का यूज करा जाता है, Rhizopus is use to obtain कौन से एंजाइम एंजाइम को, तो ये सिंपली आपका एमाइलेज होता है, है ना।
देन उसके बाद आपका loose smut is caused by the pathogen कौन सा, पुकिना या फिर यू, ये क्या है, यूसिटेल्गो, हाँ तो ये यूसिटेल्गो होगा, ठीक है, यूसिटेल्गो होगा। देन उसके बाद आपका anti cancer bioactive substance obtained from Clavaria या फिर सिलोकाइब, बताइए क्लेवेटिया या फिर सिलोकाइब होगा, तो ये होगा क्लेवेटिया। देन उसके बाद क्या है, सिलोमाइसिस इज अ क्या है, सिम्बायोटिक हो गया, पैरासाइटिक फंगई हो गया। सिलोमाइसिस अभी अभी हमने पढ़ा था ना, तो याद होगा आपको, पैरासाइटिक फंगई था, ठीक है। तो देन उसके बाद हमारा लाइफ साइकिल है, राइजोपस हो गया, फिर बहुत सारे टाइप्स के आपके क्या हैं, ये जो आपके अलग-अलग आपके फंगई, इनके बारे में हम पढ़ेंगे, तो ये हमारा नेक्स्ट पार्ट में होगा। आई होप सो आप सभी को ये वीडियो अच्छा लगा होगा, अच्छे से समझ में आया होगा। नहीं समझ में आया तो आप मुझे कमेंट में करके बता भी सकते हैं कि सर मुझे ये नहीं समझ में आया, जो भी आपकी क्वेरी है वो बता सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दिए, बेल आइकन बटन को आ, दबा दीजिए, दबा ही दीजिए बस। आप जो भी बहुत सारे वीडियोज़ वॉच करते हैं पूरा पूरा, लेकिन वो सब्सक्राइब नहीं कर रहे, ठीक है, तो सब्सक्राइब कर दीजिए, सब्सक्राइब करने में कुछ नहीं जाएगा, बाकी आपकी मर्जी, ठीक है। चैनल सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन बटन दबा दीजिए एंड देन आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, अपने ग्रुप में डालिए, कॉलेज ग्रुप में डालिए, जहाँ भी हो सके इनको फैला डालिए, है ना। अ, मिलते हैं इसी वीडियो को नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।